Hello everyone, as promised पहले हम लोगों ने पूरा सीए इंटर का ऑडिट 80 पेजेस में हम लोगों ने कवर किया। Each and every point from the module is covered in very beautiful systematic बहुत लॉजिकल चार्ट्स के फॉर्म में। फाड़ू चार्ट बुक आपके लिए अवेलेबल है। फिर मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं लगभग 12 घंटे में ये पूरी चार्ट बुक रिवाइज कर दूंगा ताकि आप बहुत सारी मल्टीपल रिविजन्स कर सके और एग्जाम के एक दिन पहले भी आप अच्छे से शांति से रिवीजन कर सके। तो उसकी शुरुआत हो चुकी है और आज चैप्टर नंबर वन, चैप्टर नंबर वन को हम बहुत प्यारी तरीके से रिवाइज करवा रहे हैं लगभग एक घंटे के अंदर। एक घंटे के अंदर पूरा का पूरा चैप्टर, पूरा चैप्टर नंबर वन और आगे इससे कम, इससे कम समय या इसी के आसपास कुछ समय में एक एक चैप्टर आपका पूरा रिवाइज हो जाएगा। लगभग बारह घंटे में पूरे के पूरे चैप्टर्स, और मैं रेगुलर बेसिस पे अभी इसको मैं डालता रहूंगा। आपको फाड़ू चार्ट बुक फिजिकली कैसे आप एक्सेस कर सकते हैं और आप अगर फ्री डिजिटल कॉपी चाहते हैं तो उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वो आप देख लीजिए। ठीक है, मैंने इस लेक्चर में बहुत ही कम, बहुत कम मैंने एक्सप्लेनेशन रखा हुआ है क्योंकि रिवीजन पे ध्यान है। अगर हम ज्यादा पढ़ाएंगे तो समय बढ़ जाएगा और फिर कोई मजा नहीं आएगा उसका, करेक्ट। तो उस बात का ध्यान रखना कि स्पीड ज्यादा है, आप स्पीड स्लो करके देख सकते हो, जब आप कंफर्टेबल हो जाए तो आप स्पीड तो और बढ़ाकर भी देख सकते हो। तो इसका पूरा आप फायदा उठाइए और आपको कितना मजा आ रहा है प्लीज आप लाइक करके और कमेंट्स डाल के, क्योंकि इससे हमको, हमारी टीम को बहुत मजा आता है। आपके कमेंट सुनते हैं तो हमको लगता है कि हमारी जो मेहनत हुई वो सफल हुई। चलिए, chapter one part one, background of audit. Company को मैनेजमेंट चलाता है, सारे ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट करता है, अकाउंटिंग मैनेजमेंट करता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैनेजमेंट ही बनवाता है। मतलब ऐसा है कि खुद की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस रिपोर्ट खुद बना रहे हो, तो कैसे मान ले भरोसेमंद है कि नहीं, रिलायबल है कि नहीं, हो सकता है मैनिपुलेट किया हुआ हो। इसलिए हमको होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान व्यक्ति चाहिए जो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करके बताए भरोसेमंद है कि नहीं। ऑडिट का सिंपल मतलब अगर मैं बोलूँ तो इसका मतलब होता है चेक करके रिपोर्ट देना। अब ऑडिट का technical definition as per CA institute क्या है? ऑडिट is एक step by step systematic activity है, इंडिपेंडेंट निष्पक्ष बंदा करता है बिना किसी दबाव के, इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है financial information whether not profit oriented, irrespective of legal size and form. Ultimate objective होता है ओपिनियन देना whether financial statements give true and fair view. Exam में क्वेश्चन आता है कि इन जनरल बताइए फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसलीडिंग तो नहीं है, कैसे आप चेक करेंगे? देखिए, कभी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होता है सबसे पहले सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, इनवॉइसेस बनते हैं। तो आप देखिए जितने भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है।
वो जो प्राइमरी बुक्स में जर्नल में एंट्रीज है उससे मैच हो रहे हैं क्या। वाउचर से प्राइमरी बुक्स चेक करना है और प्राइमरी बुक्स से वाउचर चेक करना है, बोथ वे चीजें मैच होनी चाहिए। इनपुट से आउटपुट मैच होना चाहिए और आउटपुट में जो चीजें वो इनपुट से मैच होनी चाहिए। Both should match both way. फिर प्राइमरी बुक्स में जो एंट्रीज है आप चेक करिए, posting in general ledger, ledger account में posting again both way match होना चाहिए। फिर लेजर अकाउंट में जो बैलेंसेस है वो बैलेंसेस ट्रायल बैलेंस में दिखने चाहिए और वहां से फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जाने चाहिए। Again they should match with both ways. अगर ये पूरा मैच हो गया तो जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है वहां से प्राइमरी बुक्स, प्राइमरी से लेजर, लेजर से ट्रायल बैलेंस, वहां से फाइनेंशियल स्टेटमेंट, पूरा डेटा मैच हो जाएगा। अब अगर डेटा सही है तो फिर आगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में उसको जिस तरीके से क्लासिफाई किया है, प्रेजेंट किया, डिस्क्लोजर किया है, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शेड्यूल 3 के हिसाब से होना चाहिए, तभी सही लगेगा। एकदम क्लियरली चीजों को लिखना चाहिए, कोई कंफ्यूजिंग तरीके से नहीं लिखना चाहिए। और सच्चाई बता रहा है, presents true and fair view, सच्ची बात, सच्ची फाइनेंशियल पोजीशन और परफॉर्मेंस बता रहा है, इसका ख्याल रखना पड़ेगा। एक सिंपल सा एग्जांपल दिया हुआ है आपके रिपेयर्स और पावर फ्यूल का, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिख रहा है और दिख रहा है कि इसकी कोई सपोर्टिंग, सपोर्टिंग एंट्रीज नहीं है, बस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में नजर आ रहा है। इसका मतलब ये फेक है, गलत है, मिसलीडिंग है। फिर हम लोग बात करते हैं ऑडिट वर्ड कहां से आया। इसका ओडायर, ऑडिटर्स, ऑडिटर्स कंपोटी, इसका सिंपल मतलब है सुनना, क्योंकि ऑडिट में हम लोग चीजों को बहुत सारे सवाल जवाब करते हैं और लोगों के जवाब सुन सुन के तय करते चीजें सही है कि नहीं। कितने तरह के ऑडिट होते हैं? दो तरह के होते हैं। मैंडेटरी ऑडिट चीज एज पर लॉ करना जरूरी है, जैसे बड़े बड़े कॉर्पोरेशन है उनके लिए स्पेसिफिक, स्पेसिफिक एक्ट है उनके लिए, जैसे S B I, L I C, वहां पे ऑडिट मैंडेटरी होता है। उनसे छोटे बैंकिंग कंपनीज, वहां पर भी, उनसे छोटे इलेक्ट्रिसिटी कंपनी मैंडेटरी है, उनसे छोटे companies in general companies act में मैंडेटरी है। इसके बाद स्पेसिफाइड एंटिटीज, अगर एक लेवल के ऊपर टर्नओवर जाता है तो ऑडिट मैंडेटरी होता है, टैक्स ऑडिट मैंडेटरी हो जाता है। उससे छोटे फिर पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, ट्रस्ट एक्ट के हिसाब से, रिलीजियस ट्रस्ट एक्ट के हिसाब से मैंडेटरी। उससे छोटे कोऑपरेटिव सोसाइटी, एक सीक्वेंस में है, बड़े से लेकर छोटे तक, याद रखने में बड़ी आसानी जाएगी। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं वॉलंटरी ऑडिट्स की, कि भाई आ, ये खुद होके जो लोग ऑडिट करवाते हैं, proprietor, H U F, partnership under 1932 act, ये लोग खुद होकर अपना ऑडिट करवाते हैं। फिर हम बात करते हैं advantages, advantages of audit. Audit के एडवांटेज क्या है, इसको बहुत प्यारे तरीके से हम लोगों ने अरेंज किया है। ऑडिटर, ऑडिटर जब रेगुलरली क्लाइंट, ऑडिटर जब रेगुलरली क्लाइंट को विजिट करता है तो एक मॉरल चेक क्रिएट होता है। लोग गलत चीजों से दूर रहते हैं क्योंकि पता है कि आसपास ऑडिटर घूम रहा है, पकड़ लेगा। फिर वो रेगुलरली जाता है, देखता है कि कंपनी का पूरा काम, ठीक है, सिस्टमेटिकली जो स्टेप्स प्रोसीजर्स बनाए, इंटरनल कंट्रोल्स के हिसाब से हो रहा है ना, वहां पे सिस्टम्स में कोई खामियां तो नहीं है, ठीक है। अब वो इतने बिजनेस घूमता है तो उसको समझ में आता है कि कहां पे ये लोग ज्यादा खर्चा कर रहे हैं, वेस्टेज लॉसेस भी कम करता है। तो रेगुलरली जाता है तो बेनिफिट निकल के आते हैं। एक मैं जोड़ना चाहूंगा, आप भी लिख लेना कि रेगुलरली जाता है तो maintenance of books of accounts भी हो जाता है।
फिर ऑडिट जब खत्म करता है वो, जब ऑडिट खत्म करता है तो अपने आप देखिए बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बिजनेस से जुड़ते हैं सिर्फ एज ए इन्वेस्टर, वो लोग regular day to day operations में एक्टिव नहीं होते, ठीक है, उनका फाइनेंशियल इंटरेस्ट होता है, बेनिफिट होता है, लेकिन वो मैनेजमेंट नहीं करते। ऑडिट जब खत्म होता है तो ऑडिटर को समझ में आता है कि इन्वेस्टर्स के साथ जस्टिस हुआ है कि नहीं हुआ है, dormant partner, share holders, bankers, financial institutions, तो उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया कि नहीं वो भी समझ में आ जाता है, वो भी एडवांटेज है। फिर ऑडिट होने के बाद जब ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट हाथ में आते हैं तब बहुत सारे एडवांटेज फ्लो होते हैं। सबसे बड़ा गवर्नमेंट है, ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मदद से आपको सब्सिडीज मिल जाएगी, लाइसेंस मिल जाएगा। ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मदद से आप टैक्स आराम से कंप्यूट करके टैक्स भर सकते हो। बैंक के पास जाकर आप उनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाकर आप लोन ले सकते हो। इंश्योरेंस कंपनी को फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाकर इंश्योरेंस क्लेम का अमाउंट आप तय कर सकते हो। पार्टनर अगर ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है तो पार्टनर्स के बीच में अकाउंट आसानी से सेटल हो जाएगा। एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ जब भी होता है, रिकॉन्स्टिट्यूशन, उसमें आसानी से चीजें हो जाती है। ओनर अगर बिजनेस को बेचना चाहे तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मदद से बेच सकता है। एम्प्लॉय को अगर डाउट है कि भाई मुझे मेरे प्रॉफिट का बोनस मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मदद से वो डाउट क्लियर हो सकता है। फिर हमने देखा कोर ऑडिट प्रोसेस, सभी स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग को अगर हम मर्ज कर दे और एक प्यारा सा फ्लो बना ले तो कोर ऑडिट प्रोसेस ऐसे समझने काम आएगा। इसके ऊपर डायरेक्ट एग्जाम में कोई क्वेश्चन आने वाला नहीं है। सबसे पहले ऑडिट को हम लोगों ने बांटा इन इन फाइव इन फाइव फेजेस। पहला होता है इनिशियल फेज, उसके बाद में होता है प्लानिंग रिस्क असेसमेंट फेज, फिर उसकी प्लानिंग के बाद में एग्जीक्यूशन फेज, एग्जीक्यूशन फेज के बाद में रिपोर्टिंग फेज और उसके बाद में अदर पॉइंट्स। चलिए इनिशियल फेज में हम लोग आते हैं। टी एक्ट के हिसाब से हम लोग दर दर की ठोकरें नहीं खाते, हम लोग we can not do advertisement, we can not beg for work. तो आपका नाम सुन के आपके नेटवर्क के थ्रू क्लाइंट आपके ऑफिस में आएगा, ऑडिट ऑफर करेगा, ठीक है। रिसेप्शन पे उसको बिठाइए और पूछिए प्री कंडीशन, बेटा फाइनेंशियल स्टेटमेंट तू बनाने के लिए तैयार है क्या? बोले हाँ मेरी टीम है। फिर दूसरा, क्या तू इसको एक अच्छे क्वालिटी के एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क, मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अच्छे क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स यूज करके फॉलो कर? हाँ बोले एएस प्लस शेड्यूल थ्री फॉलो करूंगा। बहुत बढ़िया, प्री कंडीशन फुलफिल हो गई। फिर उसको बोलते हैं जब वो उठता है आप मिल सकते हैं बॉस से। एक और चीज, आप कोई रिस्ट्रिक्शन तो नहीं डालोगे काम करने पे, limitation on scope prior to acceptance? बोले बिल्कुल नहीं। बहुत बढ़िया। तो अब रिसेप्शन से उठ के क्लाइंट हमारे सामने बैठा हुआ है, हमारे ऑफिस में बैठा है, तो कुछ प्रिलिमिनरी बातें उससे हमको पूछनी पड़ेगी। प्रिलिमिनरी बातें पूछनी पड़ेगी। पहला, भाई तुम्हारी इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट करके हम सोचेंगे कि तुम्हारा काम करना है कि नहीं करना है, एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यू, तुम भरोसेमंद व्यक्ति हो कि नहीं हो, क्योंकि ऑडिट कोलैबोरेटिव एक्टिविटी है। फिर ये होने के बाद हम सोचेंगे कि तुम्हारे ऑडिट में इंडिपेंडेंट एथिकल रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, तुम्हारे रिश्तेदारों को दूर रखना पड़ेगा, तुम्हारे शेयर होल्डर्स को दूर रखना पड़ेगा, एंड सो ऑन। फाइनली जब सब तय हो जाए तो हम एंगेजमेंट लेटर साइन करेंगे। जब एंगेजमेंट लेटर साइन होता है तो इनिशियल फेज खत्म हो जाता है। ये प्रोसेस कोई पूछने नहीं वाला, ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए है।
फिर उसके बाद में अगला फेज होता है प्लानिंग फेज। प्लानिंग में सबसे पहले बनती है स्ट्रेटेजी। सबसे पहले स्ट्रेटेजी ब्रॉड गाइडलाइंस है कि ऑडिट कैसे करना चाहिए। स्ट्रेटेजी बनने के बाद में ये चार पांच पेज की बनती है। इसके बाद में डिटेल स्टेप बाय स्टेप कि काम कैसे करना, उसके लिए ऑडिट प्लान बनता है। प्लान तीन तरह के बनते हैं। पहले रिस्क असेसमेंट का प्लान बनता है, उसको एग्जीक्यूट करते हैं, फिर फर्दर ऑडिट प्रोसीजर का प्लान बनता है, उसको एग्जीक्यूट करते हैं, और अगर जरूरत पड़ी तो स्पेसिफिक ऐसे इंप्लीमेंट करने के लिए भी प्लान बनाया जाता है। इनको अपडेट करते ओवर पीरियड ऑफ टाइम। सबसे पहला प्लान बनता है, ठीक है, प्लानिंग फेज में, और प्लानिंग फेज में ही वो एग्जीक्यूट होता है। रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर, ये टेक्निकल वर्ड है, इसका सिंपल मतलब है, it simply means collect information and obtain understanding. जानकारी हासिल करो, धंधे को समझो, धन इंडस्ट्री को समझो, इंडस्ट्री के अंदर धंधे को समझो, धंधे के इंटरनल कंट्रोल्स को समझो, अंडरस्टैंडिंग, ताकि इसकी मदद से हम रिस्क निकाल सकें। ठीक है, एक बार आप अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन कर लो ना चीजों की, फिर उसके बाद में आइडेंटिफाइंग रिस्क। इंग्लिश में दोनों सेम लगते होंगे लेकिन दोनों का मतलब अलग है। जानकारी इकट्ठा, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर मतलब सिर्फ जानकारी इकट्ठा करना, और उसके बाद में अगला स्टेप होता है आइडेंटिफाइंग रिस्क, क्या गलत हो सकता है, एंड असेसिंग रिस्क मतलब किस लेवल पर गलती हो सकती है, is it a high level, medium level, low level, और इसका नेचर कैसा है, is it a financial statement level risk और is it a assertion level risk. ठीक है, रिस्क मतलब गलत चीजें होने के चांसेस। अगर मुझे ऐसा दिखता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कहीं पर भी प्रॉब्लम हो सकता है, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क है। जैसे मैनेजमेंट की नीयत खराब है, कहीं पर भी गड़बड़ कर सकते हैं। इनका सॉफ्टवेयर खराब है, कहीं पर भी गड़बड़ हो सकती है। इनका अकाउंट हेड गधा है, उसको समझ में नहीं आता कुछ, कहीं पर भी गड़बड़ हो सकती है। ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क है। फिर इसका अपोजिट होता है असर्शन लेवल रिस्क। असर्शन क्या होता है? इन जनरल जितनी भी जानकारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से आ रही है, ठीक है, मैनेजमेंट दे रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं असर्शंस, उसको बोलते हैं हम लोग मैनेजमेंट असर्शंस। डायरेक्ट हो सकता है, सीधा लिखा हुआ, या फिर इनडायरेक्ट लिखा हुआ नहीं लेकिन अंडरस्टूड है। एक्सप्लिसिट इंप्लिसिट भी हो सकता है। अगर कोई चीज नहीं लिखी है मतलब नहीं होगी, एसेट के ऊपर चार्ज नहीं लिखा हुआ है मतलब नहीं होगा। ठीक है, अब स्पेसिफिक उसका मतलब बताता हूं मैं आपको। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में तीन तरह के डेटा होते हैं, transaction balances and disclosure, TBD, transaction balances disclosure. ये जो तीन चीजें हैं ये हमको बहुत सारी इंफॉर्मेशन देते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत सारी इंफॉर्मेशन देते हैं, इसी को हम लोग असर्शंस बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे सपोज ट्रांजैक्शन की बात करता हूं, सेल्स हजार करोड़ का है, ठीक है, और ये एक आगे ऐसे 315 है, वहां पे चर्चा वापस होने वाली है, तीन सौ पंद्रह, ठीक है, उसमें होगा। असर्शन में अगर बात करूं, हजार करोड़ का सेल है, मतलब वो बोल रहे हैं असली सेल है। ऑकरेंस वो बोलना चाहते हैं कि असली है, occurrence is the assertion, amount सही है, कंप्लीट है, कुछ भी छूटा नहीं है, कंप्लीटनेस इज द असर्शन, अमाउंट सही है, एक्यूरेसी इज द असर्शन, दो स्पेशल क्लासिफिकेशन सही है, कैपिटल वर्सेस रेवेन्यू और प्रोडक्ट वाइज, और कट ऑफ इस साल का अगले साल नहीं, अगले साल का इस साल, ये ट्रांजैक्शंस के असर्शन है। अगर मैं बात करूं बैलेंस, लैंड एंड बिल्डिंग 100 करोड़ का है, लिखा है मतलब असली है, existence, existence is the assertion.
कुछ भी छूटा नहीं है। Completeness is the assertion, amount से वैल्यूएशन इज द असर्शन। हमारे बैलेंस शीट में हम इसके मालिक राइट्स एंड ऑब्लिगेशन, वैसे नोट्स टू अकाउंट्स के होते हैं। तो अगर मैं शॉर्ट में बोलना चाहूँ, ट्रांजैक्शन बैलेंस डिस्क्लोजर से जो हमको स्पेसिफिक इंफॉर्मेशंस मिल रही है वो हमारे लिए असर्शन है। अब अगर फाइने-, अगर कोई बोलता है कि प्रॉपर्टी के ओनरशिप में दिक्कत है, मतलब राइट्स एंड ऑब्लिगेशन लेवल की रिस्क है, it is assertion level risk. अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क है तो क्या करना चाहिए? ओवरऑल रिस्पॉन्स, पूरे टीम को आप स्ट्रांग बना दो, ज्यादा सीनियर्स को आप इंक्लूड कर लो। अगर असर्शन लेवल रिस्क है तो आपने क्या करना चाहिए? फर्दर ऑडिट प्रोसीजर को आप लगाइए। पहले आप कंपनी के सिस्टम्स चेक करिए कि सिस्टम्स बराबर है ना, उसको बोलते हैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स। अगर सिस्टम बराबर है तो हमारी आगे की चेकिंग 1/4 हो जाएगी, नहीं तो 4 गुना बढ़ जाएगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है जो हमको आगे गाइड करेगा कि चेकिंग कम होगी कि ज्यादा होगी। हमारे एफर्ट्स को गवर्न करने वाला इंटरमीडिएरी स्टेप है। टेस्ट ऑफ कंट्रोल करने के बाद में हम हर एरिया में जाके चीजें कंफर्म करना शुरू करते हैं, उसको बोलते हैं सब्सटैंटिव प्रोसीजर। जब हम लोग उसके अंदर, ठीक है, अमाउंट्स, रेशियोज का, ग्राफ्स का कंपैरिजन करते हैं तो उसको बोलते हैं एनालिटिकल प्रोसीजर्स। कंपेयर करके देखना चीजें सही लग रही क्या, एनालिटिकल प्रोसीजर्स। जब हम लोग मैदान में उतर के डॉक्यूमेंट्स देखते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, पूछताछ करते हैं, कैलकुलेशंस, रिकैलकुलेशंस करते हैं, उसको बोलते हैं टेस्ट ऑफ डिटेल्स। सब चीज पे नहीं करना होता है, इसलिए हम लोग सैम्पलिंग करते हैं। जब इनकम एक्सपेंस को चेक करते हैं सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट वाउचर से, उसको वाउचिंग बोलते हैं। जब एसेट लायबिलिटी को चेक करते हैं उसको वेरिफिकेशन बोलते हैं इन जनरल। ये सारी चेकिंग इकट्ठा करके हम लोग करेंगे, सबूत इकट्ठा करेंगे, सपो फाइनेंशियल आइटम्स को सपोर्ट करें सबूत। हम दूसरों की मदद लेते हैं, ब्रांच ऑडिटर की मदद लेते हैं, इंटरनल ऑडिटर की मदद करते हैं, लेते हैं हम लोग एक्सपर्ट्स की मदद लेते हैं हम लोग। फिर ये सारे सबूत इकट्ठा करने के बाद आखिरी में हम लोग सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैनेजमेंट से लिख कर लेते हैं। कल कुछ गलत होता है तो पहले सबको ये दिखाएंगे तुम जेल जाओगे, फिर हमारे ऊपर कोई नौबत आएगी। खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए सारी इंपॉर्टेंट बातें उनके लेटर हेड पे साइन करके ले लो। सबूत मिलने के बाद जब गलतियां मिलती है उसको मिसस्टेटमेंट बोलते हैं, उसको रेक्टिफाई करवाते हैं। फिर कितनी रेक्टिफाई हुई कितनी नहीं, उसके हिसाब से हम लोग ओपिनियन को फ्रेम करते हैं, रिपोर्ट में ड्राफ्ट करके लिखते हैं, उस पर साइन नहीं मारते। ठीक है, एक नॉन टीम मेंबर को बोलते हैं कि भाई तू देख ले मैंने काम बराबर किया है ना पूरा। जब वो बोले कि सब बराबर किया, उसको बोलते हैं engagement quality control review. Engagement की क्वालिटी को बरकरार रखने के लिए जो रिव्यू किया जाता है, एक नॉन टीम मेंबर देखता है कि सब बराबर है ना, फिर हम लोग रिपोर्ट को साइन करते हैं। साइन करने के बाद में पूरे फाइल्स को बढ़िया सजा के रखते हैं, उसको कंप्लीट करते हैं डॉक्यूमेंटेशन, और रेगुलर बेसिस पे हमारे सीनियर्स काम को चेक करते रहते हैं, उसको बोलते हैं इंस्पेक्शन एंड मॉनिटरिंग। अगला पार्ट है एसए का Introduction. दो तरह के स्टैंडर्ड्स होते हैं, अलग-अलग एंगेजमेंट, अलग-अलग असाइनमेंट्स को करने के लिए एंगेजमेंट स्टैंडर्ड्स होते हैं और सभी असाइनमेंट्स की क्वालिटी को बरकरार रखने के लिए। ठीक है, क्वालिटी मतलब दो चीजें होती है, पूरा काम सिस्टमेटिकली लॉ रूल्स रेगुलेशंस के हिसाब से होना, बिल्कुल systematically, systematic law rules regulation standards के हिसाब से काम होना चाहिए, और आखिरी में जो रिपोर्ट बने बहुत ही भरोसेमंद होनी चाहिए। जब ये दो चीजें हो जाती है कि काम बराबर हो रहा है और रिपोर्ट बहुत भरोसेमंद बन रही है, उसको बोलते हैं क्वालिटी।
अब अलग अलग तरह के असाइनमेंट, असाइनमेंट्स को दो इसमें बांटा गया, assurance services and related services. जब भी किसी असाइनमेंट में हम सामने वालों को भरोसा दिला रहे हैं कि इंफॉर्मेशन रिलायबल है कि नहीं, उसको बोलते हैं अश्योर करना, अश्योरेंस बोलते हैं उसको, ठीक है। और इसी तरह का काम, इसी तरह की स्किल्स लगती है, इसी तरह काम होता है, लेकिन हम किसी को भरोसा नहीं दिला दिला रहे, उसको हम रिलेटेड सर्विसेज बोलते हैं। अब इसके अंदर जब हम लोग ऑडिट कर रहे हैं हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन का, मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट से निकली हुई फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, वो हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन है। बुक्स ऑफ अकाउंट से निकली हुई जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन होती है उसको हम हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन बोलते हैं। उससे उस इंफॉर्मेशन का जब हम ऑडिट कर रहे हैं तो हमको एसेज लगते हैं, ठीक है। एसेज के लिए एसेज लगते हैं, 38 स्टैंडर्ड है। सीरीज के बारे में चर्चा करते हैं थोड़ी देर में। फिर जब हम लोग चीजों को शॉर्ट में चेक करते हैं, ठीक है, रिव्यू वर्ड के दो मतलब होते हैं, शॉर्ट में चेक करना उसको भी रिव्यू बोलते हैं, और जब जूनियर काम सीनियर चेक करता है उसको भी हम लोग रिव्यू बोलते हैं। जब हमारे पास समय कम होता है, शॉर्ट में चेक करते हैं, तो हमारे पास में रिव्यू करके है, तो अगर आपको रिव्यू करना है हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन को तो आपको एस आर ई लगते हैं, स्टैंडर्ड्स ऑन रिव्यू एंगेजमेंट। दो ही स्टैंडर्ड्स है, नंबर ऑफ स्टैंडर्ड्स याद रखने की जरूरत नहीं है आपको। फिर इसके बाद में जब हम लोग ऑडिट रिव्यू करते हैं, हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन का नहीं, लेकिन फ्यूचरिस्टिक इंफॉर्मेशन का, फोरकास्टेड इंफॉर्मेशन का, या फिर इससे कुछ अलग इंफॉर्मेशन का हम लोग ऑडिट कर रहे हैं, तो फिर हम लोग स्टैंडर्ड्स ऑन अश्योरेंस एंगेजमेंट लगते हैं 3000 सीरीज उसके लिए, आ, तीन स्टैंडर्ड है उसके। तो अलग अलग तरह के असाइनमेंट्स के लिए अलग अलग स्टैंडर्ड्स हमारे पास। हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट से निकलने वाली फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, सिंपल। अब रिलेटेड सर्विसेज, हम लोग इसके बारे में और चर्चा करेंगे। Similar set of knowledge and skills लगता है, लेकिन हम किसी को भरोसा नहीं दे रहे, ठीक है। दो तरह के असाइनमेंट होते हैं इसके अंदर जनरली, अग्रीड अपॉन प्रोसीजर एयूपी और कंपाइलिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। हम आगे जाके इसके ऊपर चर्चा करेंगे, अभी आपको नहीं समझ में आएगा, इट्स ओके। फिर अगर हम लोग बात करें कि क्वालिटी बरकरार रखने के लिए वी हैव एसक्यूसी 1, ये कोई भी असाइनमेंट आप परफॉर्म करो, यहाँ पे भी हम लोग जितने भी चार तरह के असाइनमेंट देख कर आए, लेकिन सबकी क्वालिटी को बरकरार रखने के लिए we have standards on quality control. यहाँ पे ऐसे प्रिंसिपल्स प्रोसीजर्स दिए हुए जिसको अगर आप फॉलो करोगे तो फर्म के अंदर होने वाले अश्योरेंस और रिलेटेड असाइनमेंट्स की क्वालिटी बरकरार रहेगी। अब सबके लिए एक सीरीज फिक्स की है, वन टू नाइनटी नाइन एसक्यूसी के लिए फिक्स करके रखा हुआ है, उसके लिए फिक्स करके रखा है। फिर 100 से लेके ट्रिपल नाइन ये रेंज एसए के लिए है, 2000 से 2699 एसआरई के लिए, 3000 3699 एसई के लिए, 4000 टू 4699 एसआरएस के लिए है। स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के अंदर किस तरह की बातें बोली हुई है कि भाई ऑडिट क्यों कर रहे हैं हम लोग, ऑब्जेक्टिव क्या है।
तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स, अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, उसको अचीव करने के लिए प्लानिंग कैसे करना, रिस्क कैसे निकालना, फिर एविडेंस कैसे लेना, जो कोर ऑडिट प्रोसेस में हम पढ़कर आए, फिर एविडेंस के लिए सैम्पलिंग कैसे करना, आखिरी में गोइंग कंसर्न चेक करो, फिर रिपोर्ट बनाओ और डॉक्यूमेंटेशन। ये ऐसे के नंबर कैसे याद रखना, आप यूट्यूब के ऊपर जाइए, crazy way to remember standards auditing, सारे के सारे 35 के 35 सारे आपको स्टैंडर्ड नंबर और नाम याद हो जाएंगे। Crazy way to remember, CA Ravi Taori, crazy way to remember, ठीक है, रिमेंबर ऐसे नंबर्स, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग, वो आप जाइए। ऑडिट और रिव्यू की अगर मैं कंपेयर करूं, ऑडिट को काफी समय लगता है, रिव्यू को कम समय लगता है। इसमें हम जितने त-, सभी तरह के ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करते हैं, यहाँ पे हम सिर्फ दो तरह करते हैं, इंक्वायरी और एनालिटिकल प्रोसीजर्स, बस दो तरह काम हम लोग करते हैं। यहाँ पर इसको हम बहुत लो लेवल पर लेकर आते हैं, यहाँ पे हम उसको सिर्फ एक्सेप्टेबल लेवल, लो नहीं बोला, एक्सेप्टेबल लेवल। यहाँ पे हाई लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस से हम चीजें बोलते बताते हैं लोगों को, रीजनेबल लेवल ऑफ अश्योरेंस। यहाँ पे लिमिटेड और मॉडरेट लेवल ऑफ अश्योरेंस होता है। एग्जाम्पल एनुअल ऑडिट है, यहाँ पे review of quarterly financial statements है। अगर मैं रिव्यू की बात करूं, दो स्टैंडर्ड है, 2400 और 2410। आपको सिर्फ नाम एक्सपेक्टेड है आपके कोर्स में, सिर्फ आपका नाम एक्सपेक्टेड है। अगर हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन का रिव्यू करना है 2400 लगता है। अगर आप interim financial statement, monthly quarterly financial statement का रिव्यू कर रहे हो, ठीक है, और वो भी आप एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट भी कर रहे हो, अच्छा बीच में के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का रिव्यू करोगे और फाइनल ऑडिट भी करोगे, तो ये दोनों काम एक साथ हो सकते हैं, एक में की मदद हो सकती है, इसलिए उसको एक साथ कैसे करना उसके लिए 2410 है। फिर अश्योरेंस एंगेजमेंट, जब आप हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन नहीं, अदर देन हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन की अगर जब आप चेकिंग करते हैं तो उसको हम लोग, हाँ, अदर देन हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन तो उसको हम लोग एसएई लगाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे फ्यूचरिस्टिक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, प्रोस्पेक्टिव, आगे क्या होने वाला है, दो तरह के प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन होते हैं। रियलिस्टिक अजम्पशन के बेसिस पे क्या होने वाला है, बेस्ट एस्टिमेट के बेसिस पे क्या होने वाला है, उसको हम लोग फोरकास्ट बोलते हैं। और हाइपोथेटिकल अजम्पशन, नया प्लान बना लिया तो, एक्सपोर्ट कर लिया तो, ऐसा कर लिया तो, वैसा कर लिया तो, जरूरी होता है बिजनेस के लिए, उसको हम हाइपोथेटिकल अजम्पशंस बोलते हैं, ठीक है। Historical financial information past events के ऊपर बेस्ड है, पास्ट इवेंट्स, जो इवेंट्स हो चुके हैं, कंडीशंस हो चुकी है, जिसकी अकाउंटिंग हो चुकी है, हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन। आगे फ्यूचर में क्या होने वाला है, दैट इज प्रोस्पेक्टिव इंफॉर्मेशन। अगर आपको प्रोस्पेक्टिव इंफॉर्मेशन का ऑडिट करना है तो 3400 लगता है। फिर आपके इसमें सिर्फ एक नाम है, प्रोफार्मा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। सपोज साल खत्म होने के बाद में बहुत बड़ा एक्विजिशन हुआ, तो उसका that is not going to come reflected in financial statement, क्योंकि साल खत्म हो चुका था, लेकिन इन्वेस्टर को समझाना है कि इस एक्विजिशन का इंपैक्ट कैसे होगा, तो एक हाइपोथेटिकल अजम्पशन लिया था, काल्पनिक है कि अगर ये हम एक्विजिशन साल के शुरुआत में कर लेते फर्स्ट अप्रैल से, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनते, ठीक है। तो एक हाइपोथेटिकल अजम्पशन लेकर एक नए प्रकार के ऑल टुगेदर डिफरेंट प्रोफार्मा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, ये असली नहीं है। हमने ऐसा माना कि ये एक्विजिशन, ये चेंज अगर पहले तारीख से होता फर्स्ट अप्रैल से, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे थे, ताकि आपको एक फील आ जाए कि इससे हमारे कंपनी पे क्या इंपैक्ट हो रहा है। जनरली ये चीजें प्रोस्पेक्टस में बना के दी जाती है। ऐसे हाइपोथेटिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करने के लिए, प्रोफार्मा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन ऑडिट करने के लिए 3420 है, ठीक है। फिर मैंने बोला कि भाई हम यहाँ पे किसी को अश्योरेंस नहीं दे रहे, भरोसा नहीं दे रहे, लेकिन जो स्किल्स है, नॉलेज है, चीजें है, वो उसके जैसी है, तो उसको हम रिलेटेड सर्विसेज बोलते हैं। यहां पर लोग हमको बुलाते कि बस मुझे चार स्टेप करके देते, मैं तेरे और मेरे बीच में तय, बस तू चार चीजें करके दे देगा, तीन चीजें करके देगा, उसको बोलते हैं अग्रीड अपॉन प्रोसीजर। और उससे तेरे को जो फैक्ट्स मिलेंगे बस वो मुझे बता दे, तू तेरे तरह तेरा ओपिनियन मत दे, तेरी बातें कुछ भी मत बोल, बस ये चीजें कर, उसमें क्या मिला बता, अच्छा बुरा क्या है मैं ये सब सोच लूंगा। ये पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए भी हो सकता है या फिर ये उसके अंदर की इंडिविजुअल इंफॉर्मेशन के लिए भी हो सकता है। एग्जाम्पल डेटर के लिए कि भाई तू डेटर की लिस्ट को डेटर की लिस्ट को लेजर से मैच कर ले, फिर उसके कंफर्मेशंस मंगवा ले, और जहां पे डिफरेंस आ रहा है रिकंसिलेशन चेक कर ले, बस तीन चीजें करके मेरे को दे दे, अच्छा बुरा मैं सोच लूंगा। 4400 ऐसे असाइनमेंट्स भी आते हैं हमारे पास। कभी कभी लोग हमको बोलते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाकर दे दे यार, मेरे को नहीं जम रहा एएस के हिसाब से, इंड एएस के हिसाब से, शेड्यूल 3, उसको कंपाइलेशन बोलते हैं, 4410 उसको लगता है। क्या ऐसे के अंदर भी और ब्रेकअप है? बिल्कुल ब्रेकअप है। पहली 100 की सीरीज इंट्रोडक्टरी मैटर्स है, फिर अगले 200 की सीरीज जो है जनरल प्रिंसिपल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, फिर 300 और 400, 300 और 400 रिस्क कैसे पता लगाना और उससे कैसे रिस्पॉन्स टू रिस्क, उस पर ऑडिट कैसे करना, 300 और 4 रिस्पॉन्स टू रिस्क मतलब ये ऑडिट प्रोसीजर्स होते हैं। इनसे हमको सबूत मिलते हैं, सबूतों की परख होनी चाहिए आपको, कितने प्रकार के सबूत है, कहां पे कम कहां पे ज्यादा ले। फिर दूसरों की मदद कैसे लेना, 600 सीरीज है, दूसरों की मदद कैसे लेना, 700 सीरीज है रिपोर्टिंग के ऊपर, और स्पेशलाइज्ड एरिया अभी तक से, हाँ आपके कोर्स में नहीं है, अलग अलग तरह के स्पेशल तरह के ऑडिट कैसे करने हैं उसके लिए 800 सीरीज है, और 900 सीरीज तो ब्लैंक है, कुछ बोला ही नहीं उसके बारे में। अगर हम बात करें डॉक्यूमेंट्स किस तरह के, दो तरह के डॉक्यूमेंट्स है, पहला स्टेटमेंट्स और स्टैंडर्ड्स है और दूसरा आपका गाइडेंस नोट है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रिटिकल मैटर्स होते हैं, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट अकाउंटिंग और ऑडिटिंग दोनों के, उसके लिए स्टेटमेंट्स और स्टैंडर्ड्स को इशू किया जाता है। ये मैंडेटरी इन नेचर है, मैंडेटरी है, they are mandatory in nature. ये जो स्टेटमेंट ऑन अकाउंटिंग होते हैं, ऑडिटर को चेक करना पड़ता है कि पूरी जो अकाउंटिंग हुई है, वो अकाउंटिंग हुई है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, they are complying, compliance, ठीक है, पूरे statement on accounting, standard on account, statement of accounting, accounting standard के हिसाब से हुआ है ना। और अगर कुछ फॉलो नहीं होता तो रिपोर्ट में बताना जरूरी है, मैंडेटरी है। वैसे ही ऑडिट जब करते तो ऑडिट का पूरा काम शुरुआत से लेके ये स्टेटमेंट्स और स्टैंडर्ड्स के हिसाब से होना चाहिए।
इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से जो मिलते जुलते उनको हम स्टैंडर्ड्स नाम देते हैं। इसके अलावा कुछ इशू किए तो स्टेटमेंट हम लोग जनरली बोलते हैं। अब ये भी बोल सकते हो स्टेटमेंट अब पुराने पुराने शब्द है, पुरानी चीज है, आजकल नई चीजों को सिर्फ स्टैंडर्ड्स बोलते हैं, लेकिन दोनों का फील, दोनों का पर्पस एकदम सेम है। ये दोनों मैंडेटरी होते हैं और फॉलो नहीं किया तो रिपोर्ट में लिखना पड़ता है। गाइडेंस नोट रिकमेंडरी नेचर के होते हैं, अगर जस्टिफाइड रीजन है तो आप इसके अगेंस्ट जा सकते हो। यहां पर भी अकाउंटिंग करते हुए हमको देखना है गाइडेंस नोट को फॉलो किया ना। अगर गाइडेंस नोट को फॉलो नहीं किया जाता तो आपको सिचुएशन को देखना पड़ेगा कि जस्टिफाइड था क्या। हो सकता है रिपोर्ट में लिखे, हो सकता है रिपोर्ट में ना लिखे, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। ऑडिटिंग भी जब करते हैं तो गाइडेंस नोट को फॉलो करना मैंडेटरी, अगर नहीं किया तो रिपोर्ट में बताना है क्या, सिचुएशन को देखकर समझना पड़ेगा कि बताए कि ना बताए। अब मेंबर्स की क्या ड्यूटी है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की क्या ड्यूटी है कि जब भी वो अटेस्ट फंक्शन करते हैं, मतलब रिपोर्ट, सर्टिफिकेट्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जब भी ये सारी चीज़ें लोग साइन करते हैं उनको मैंडेटरी है कि स्टैंडर्ड्स और स्टेटमेंट्स फॉलो करने ही करने पड़ेंगे। स्टैंडर्ड्स नया नाम है, स्टेटमेंट्स पुराना नाम हुआ करता था मोटा मोटी। और अगर वो इसको फॉलो नहीं करेंगे तो उनको अपने रिपोर्ट में बात को बताना पड़ेगा रीजंस के साथ क्यों नहीं कर पाए। नाउ ये आईएएसबी क्या है, उनकी क्या जिम्मेदारियां है, तो उसके पहले IFAC, international federation of accountant है, 1977 में बना। उसका काम यह है कि पूरे दुनिया की अकाउंट, पूरे दुनिया में अकाउंटिंग और ऑडिटिंग को एक लेवल पे लाना, हार्मोनाइज करना। इसलिए उन्होंने क्या किया, आईएफआरएस बनाया ताकि पूरी दुनिया आईएफआरएस के इर्द गिर्द चले, एक जैसी अकाउंटिंग हो। ऑडिटिंग के लिए उन्होंने इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग बनाए ताकि पूरी दुनिया भर में इसी के जैसे स्टैंडर्ड्स हो, एक जैसे ऑडिट चलते रहे। सीए इंस्टीट्यूट इसका फाउंडर मेंबर है, इसलिए उसकी जिम्मेदारी है कि इन सबको वो फॉलो करे। अब इन्होंने एक international auditing and assurance standard board, एक बोर्ड क्रिएट किया। ये बोर्ड का काम था, काम है कि हाई क्वालिटी, बहुत सोच समझकर अच्छे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स को बनाना जो सोसाइटी के लिए अच्छे हो, पब्लिक इंटरेस्ट में हो, और ये इंडिपेंडेंटली बिना किसी दबाव में वो लोग काम करते हैं। इनका काम क्या है? इनका काम है high quality, high quality standards and auditing और गाइडेंस नोट्स को खड़ा करना, ऐसे जो सबके लिए, जो सब जिसको पसंद करते हो। सबसे बड़ा गवर्नमेंट, उससे जुड़ा रेगुलेटर्स, बैंकिंग रेगुलेटर, उससे जुड़ा सिक्योरिटीज रेगुलेटर जैसे सेबी, इन्वेस्टर्स, ऑडिटर्स, स्टेक होल्डर्स, सबको ध्यान में रख के बढ़िया क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स बनाओ। बस आपको वो नाम रिकलेक्ट करने हैं। जैसे सबसे पहले हमारा एसक्यूसी है तो स्टैंडर्ड्स ऑन क्वालिटी कंट्रोल बनाओ, फिर एसएज है, फिर ऐसे स्टैंडर्ड्स बनाओ जो ऑडिट करने के, ये पढ़कर हम लोग जो ऑडिट करने के, ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए काम है, फिर एसआरई और ऐसे ही है, ऐसे स्टैंडर्ड्स बनाओ जो ऑडिट के अलावा बाकी असाइनमेंट्स होते हैं, रिव्यू असाइनमेंट्स या अश्योरेंस एंगेजमेंट, वो अच्छे से कर सके। इसके अलावा रेगुलर बेस पे और प्रोफेशनल अनाउंसमेंट्स, प्रोनाउंसमेंट्स करते रहे, ताकि जैसे इंप्लीमेंटेशन गाइड, हैंडबुक, ताकि लोग समझ सके और इंप्लीमेंट कर सके। तो बेसिकली मोटा मोटी आपको ब्रॉड गाइडलाइंस आपको ये कि भाई चीज़ें बढ़िया क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स बनाओ और उसको इंप्लीमेंट कैसे करो, इसको लेकर गाइडेंस चलता रहता है उनका।
अब एएएसबी क्या है, उनकी छोटी सी हिस्ट्री है। 1982 में ऑडिटिंग प्रैक्टिस कमेटी थी और वो लोग बनाते थे सैप, स्टेटमेंट ऑडिटिंग प्रैक्टिसेस। 2002 में उस कमेटी का नाम एएएसबी हो गया और स्टैंडर्ड्स का नाम हो गया auditing and assurance standard board. 2007 में उनका नाम हो गया एंगेजमेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स। तो नाम बदलते रहे, इंटरनेशनल चीज़ों को ध्यान में रख के नाम को बदला गया। आज वही नाम चल रहा है। इनका काम क्या है, ये देखना कि इंडिया इंडिया के बाहर किस तरह की प्रैक्टिस चल रही है, क्या नए नए ट्रेंड्स है, उसके हिसाब से देखना कि कौन से स्टैंडर्ड्स और गाइडेंस नोट्स को हमको रिवाइज करने की जरूरत है, कहाँ पे नया लाने की जरूरत है, और फिर वो तय करने के बाद बढ़िया नए स्टैंडर्ड्स और रिविजन्स को डेवलप करना। ठीक है, कौन सी कौन सी चीजें ये लोग बनाते और रिवाइज करते हैं, engagement standard, standards on quality control, guidance note, general clarification, TPSO, technical guides, practice manuals and other studies and other papers. ये हेल्प करते हैं चीजों को इंप्लीमेंट करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए, टीपीएसओ। फिर SA200 ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है, अल्टीमेट ओवरऑल ऑब्जेक्टिव। ठीक है, ध्यान दीजिए, बहुत सिंपल है। अथॉरिटीज ने बताया है कि अकाउंटिंग कैसे होनी चाहिए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे बनने चाहिए। इसको हम कलेक्टिवली बोलते हैं applicable financial reporting framework. Framework कई प्रकार के हो सकते हैं, देश के अंदर इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री फ्रेमवर्क बदलते हैं, कुछ प्राइवेट होते हैं, कोई गवर्नमेंट बनाता है, कई प्रकार के फ्रेमवर्क होते हैं। हमारी जो कंपनी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए जो फ्रेमवर्क यूज करे उसको बोलते हैं एप्लीकेबल फ्रेमवर्क। ठीक है, अब हमको फ्रेमवर्क का मतलब पता है और जो हमारी कंपनी फॉलो कर रही है उसको एप्लीकेबल फ्रेमवर्क बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा? अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है ये ओपिनियन देना कि क्या कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही में एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के प्रिंसिपल्स और उसके फॉर्मेट के हिसाब से बने हैं क्या। सोसाइटी ये जानना चाहती है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो फ्रेमवर्क है, बेसिक प्रिंसिपल्स और फॉर्मेट है, उसके हिसाब से बराबर बने हैं क्या। और अगर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क दो तरह का होता है, फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क और कंप्लायंस फ्रेमवर्क। ऐसे 700 में इसको डिटेल में डिस्कस किया जाता है। अभी मोटा मोटी जो फ्रेमवर्क ऐसा बोले कि भाई understanding of the user is the most important, उसके लिए जो करना है करो, उसको बोलते हैं फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क। जो बोलता है कि नहीं ऐसा मतलब ऐसा, जितना बोला उतना करो बाकी छोड़ दो, उसको बोलते हैं कंप्लायंस फ्रेमवर्क। अगर फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क है तो ऑडिटर की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है कि सब कुछ बनने के बाद कोना कोना ओवरऑल सब बराबर देखे कि प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग लोगों को मिल रही है ना, whether they are giving true and fair view. तो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है? नंबर वन, क्या एप्लीकेबल फ्रेमवर्क के हिसाब से चीजें बनी क्या, और अगर फेयर प्रेजेंटेशन है तो एक कदम आगे जाके बताना कि whether financial statements give true and fair view. इसके लिए इसके लिए ऑडिटर को रीजनेबल लेवल ऑफ अश्योरेंस, खुद पहले कॉन्फिडेंस महसूस करना पड़ेगा, कॉन्फिडेंस ऑब्टेन करना पड़ेगा कि क्या जितने भी मटेरियल आइटम्स है they are free from misstatements. अगर मुझे ओवरऑल ऑब्जेक्टिव देना है तो उसके लिए मुझे मटेरियल आइटम्स की चेकिंग करके पता करना पड़ेगा are they free from misstatements. और मिसस्टेटमेंट हम दोनों तरफ के ध्यान देते हैं, इंटेंशनल, अनइंटेंशनल, फ्रॉड और एरर दोनों। ये पता लगाने के बाद में हम रिपोर्ट बनाते हैं और उसमें ओपिनियन बनाकर हम लोग देते हैं। तो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव के चार पॉइंट्स है और चारों एक में से लॉजिकली कनेक्टेड है, एक सीक्वेंस में कनेक्टेड है। लेकिन कंपनी ने बिजनेस डिसीजंस अच्छे लिए ना, एफिशिएंट है ना अपने काम करने में, इफेक्टिव है ना, प्रॉपर है ना, फ्यूचर वाइबिलिटी ना, ये सब पे कमेंट करना हमारा काम नहीं है। ये कागज के जो 20-25 टुकड़े हैं वो बराबर है ना, बस इतना बताना हमारा काम है। ऑडिट करने जाएंगे अगर आप, तो ऑडिट के अंदर के हम लोग सिर्फ रीजनेबल लेवल ऑफ अश्योरेंस देते हैं, high level of assurance. Absolute assurance क्यों नहीं देते? क्योंकि ऑडिट के खुद के अपने प्रॉब्लम है, इनहेरेंट लिमिटेशंस है। क्या है ये इनहेरेंट लिमिटेशंस? ऐसा है कि ऑडिट के अपने प्रॉब्लम्स हम रिस्क को जीरो नहीं कर सकते, सिर्फ उसको रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, because of inherent limitation, अंदरूनी प्रॉब्लम। क्या है ये प्रॉब्लम? सबसे बड़ा है कि हम परसुएसिव एविडेंस, हम लोग कन्विंसिंग एविडेंस के ऊपर भरोसा करते हैं। परसुएसिव, परसुएसिव मतलब high quality evidence, reliable evidence, convincing evidence, लेकिन उसमें 100% श्योरिटी नहीं होती। 100% श्योरिटी जिसमें होती है उसको कॉन्क्लूसिव एविडेंस, क्योंकि हम ऑडिट में अलग-अलग प्रॉब्लम की वजह से हम लोग परसु-, मेजोरिटी एविडेंस हमारा परसुएसिव होता है, थोड़ा सा कॉन्क्लूसिव होता है, इसीलिए हम 100% अश्योरेंस नहीं दे सकते। ये प्रॉब्लम है इनहेरेंट लिमिटेशन, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ये कि हम सिर्फ परसुएसिव एविडेंस पे ज्यादा जोर करते हैं, कॉन्क्लूसिव एविडेंस पे नहीं आते। इसके अलावा अब, अब और जो है मुद्दे, nature of financial reporting, basic accounts में प्रॉब्लम है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रॉब्लम है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की accounting FRA financial reporting framework के हिसाब से बनता है, वहां प्रॉब्लम है डीआरएस का, डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी। बहुत सारे जजमेंट हम लोग बनाते हैं, एस्टिमेट्स में सब में अनसर्टेनिटी हो सकता है, ऐसा हो, ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं हो, बहुत फर्क भी हो सकता है। डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी है हर अमाउंट में प्रॉब्लम है। फिर रेंज ऑफ इंटरप्रिटेशन है, अलग-अलग मेथड्स दी हुई, अलग-अलग प्रिंसिपल्स दिए, ऐसा भी हो सकता है, वैसा भी हो सकता है, उस चक्कर में गलती हो जाती है। Subjectivity changes from person to person, तो प्रॉब्लम है यार फाइनेंशियल स्टेटमेंट बारे में डीआरएस का प्रॉब्लम है, इस वजह से ऑडिट करना मुश्किल हो जाता है। फिर नेचर ऑफ ऑडिट प्रोसीजर में प्रॉब्लम है, ठीक है, कुछ लिमिटेशंस है। सबसे पहले मैनेजमेंट पे हम बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं। मैनेजमेंट जितनी भी बातें हमको शुरुआत से जितनी भी बातें हमको शुरुआत से लेकर आखिर तक देता है, जितने भी इंटरनल कंट्रोल्स के बारे में बताता है, इन सब पे हम लोग भरोसा दिखाते हैं। इंटेंशनली अनइंटेंशनली वो हमको बेवकूफ बना सकते हैं, that's a problem with the audit, ठीक है। फिर ऑडिटर मैनेजमेंट रिलेटेड एक पॉइंट था, फिर ऑडिटर रिलेटेड पॉइंट है, हमको डॉक्यूमेंट्स असली है क्या, ऑथेंटिक है क्या, हमको फॉरेंसिक ट्रेनिंग नहीं मिलती, not expected, not trained in forensic items, authentication हम चेक नहीं कर पाते, हमारे पास रेड मारने का पावर और पावर्स भी नहीं है, इन्वेस्टिगेशन करने का, रेड मारने का पावर नहीं है। हम लोग अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो खेलते, सैम्पलिंग करते, तो मैनेजमेंट पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, वो प्रॉब्लम है। हमको ना ट्रेनिंग है वैसी, ना हमारे पास वैसे पावर्स है, ना वैसा चीज़ें हैं सैम्पलिंग करते। फिर टाइम और कॉस्ट का प्रॉब्लम, यूजर को जल्द से जल्द चाहिए चीज़ें, डिले से वैल्यू कम होती है, टाइम और कॉस्ट हमारे पास लिमिटेड है। इसका मतलब क्या, जितनी भी चीज़ें बहुत समय लेती है उन सबको छोड़ दो, ऐसा नहीं है। जब भी डिफिकल्टी, टाइम और कॉस्ट का प्रॉब्लम है डीटीसी को आपको देखना चाहिए ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर आपको एक अच्छे क्वालिटी का परसुएसिव एविडेंस दे सकती है क्या। इफ आंसर इज येस तो आप ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर इसको डंप कर दीजिए, ऑल्टरनेटिव लगा लीजिए। इफ आंसर इज नो तो आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते, डिफिकल्ट टाइम कॉस्ट हो तो भी आपको इसको परफॉर्म करना पड़ेगा। फिर हम बात करते हैं पोटेंशियल, ये इनहेरेंट लिमिटेशंस की वजह से कुछ एरिया में ऑडिट करना बहुत मुश्किल हो गया, it is become further difficult. पहले से तिरंगी एरियाज चार है ये। एफ स्टैंड फॉर फ्रॉड, ऐसे फ्रॉड जहाँ पे सीनियर मैनेजमेंट इन्वॉल्व है या कोल्यूजन इन्वॉल्व है, कोल्यूजन लोग आपस में मिल चुके हैं। यार एक तो पहली ऑडिट में प्रॉब्लम था, फ्रॉड पकड़ना और भी मुश्किल हो गया। एफ रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस, सही में सारी रिलेटेड पार्टीज आइडेंटिफाइड है ना, ट्रांजैक्शन कंप्लीटनेस में प्रॉब्लम है, ठीक है, क-, चीजें सही में कवर्ड है ना, ये उसमें दिक्कत है, चीजें जेन्युइन है ना, रियल है ना, उसमें दिक्कत हो जाती है। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को चेक करना और भी मुश्किल हो जाता है। नॉन कंप्लायंस ऑफ लॉ, इतने सारे लॉज है उसको, उसका नॉन कंप्लायंस पकड़ना और मुश्किल हो जाता है। गोइंग कंसर्न बराबर है कि नहीं, इसमें बहुत समय लगता है, उसको चेक करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए हमारे पास में ये चार एरिया में दिक्कतें और बढ़ जाती है, इसलिए हमारे पास स्पेसिफिक स्टैंडर्ड्स है, ठीक है। वी हैव 240, 250, 550, 570, ठीक है। सब्सिक्वेंटली ऑडिट करने के बाद कभी अगर गलती मिलती है तो क्या ऑडिट, ऑडिटर जिम्मेदार है, ऑडिट फेल हो गया मतलब उसको पनिश करना चाहिए, ठीक है। अब ऐसा है कि सब्सिक्वेंट डिस्कवरी मिल सकती है, it can be misstatement, it can be fraud की वजह से हो सकता है, एरर की वजह से होता है। इसका मतलब ऑडिटर जिम्मेदार पनिश कर दो, ऐसा नहीं है। हमको सिचुएशन इवैल्यूएट करनी पड़ेगी, हमको देखना पड़ेगा कि उसने ऑडिट प्रोसेस बराबर परफॉर्म की थी क्या, एविडेंस ऑब्टेन किया था क्या, ऑब्टेन करने के बाद में क्या उसने एविडेंस को स्टडी किया था, एनालाइज किया था, इवैल्यूएट किया था क्या, अच्छे से रिपोर्ट बनाई थी क्या, देखना पड़ेगा। अगर बनाई थी तो वो जिम्मेदार नहीं है, नहीं बनाई थी तो जिम्मेदार रहेगा। ऑडिटर पुअर क्वालिटी ऑडिट करेगा, केयरलेसली ऑडिट करेगा, सत्यानाश कर देगा और बाद में बोलेगा अरे मेरा प्रॉब्लम नहीं है, ऑडिट के इनहेरेंट लिमिटेशन है। दैट्स नॉट पॉसिबल. आप आपका बुरा काम, गलत काम ये नहीं बोल सकते कि this are inherent, this is because of inherent limitation of audit. As a protection आप यूज नहीं कर सकते। इनहेरेंट लिमिटेशन है इसलिए मैंने, अ, पुअर क्वालिटी एविडेंस ले लिया, आप ऐसा इसको मिसयूज मत करिए, ठीक है। आपको ऑडिट पूरी ईमानदारी बहुत अच्छे से करना है। अगर फिर भी चीजें आप पकड़ नहीं पाए तो फिर आप बताइए मेरी प्रॉब्लम नहीं, इनहेरेंट, लेकिन उसका सहारा लेकर आप घटिया क्वालिटी का ऑडिट ना करें। You can use it, final conclusion, you can use it as a defence, but you should not use it as a excuse to do poor quality audit.
फिर ये प्रॉब्लम से निपटने के लिए हमने क्या करा, हमने एथिकल होना चाहिए। एथिक्स मतलब अच्छा क्या होता है, बुरा क्या होता है। प्रोफेशनल एथिक्स मतलब प्रोफेशनली क्या अच्छे काम होते हैं, कौन से बुरे काम होते हैं, उसको हम लोग प्रोफेशनल एथिक्स बोलते हैं। कोड ऑफ एथिक्स है आईसीएआई का जो हमको बताता है कि प्रोफेशनली क्या सही है क्या गलत है। और ये कोड ऑफ एथिक्स के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ प्रिंसिपल्स दिए, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, मैंडेटरी है ये, ठीक है। एथिकल बिहेवियर के, एथिकल बिहेवियर के लिए कुछ प्रिंसिपल्स को फॉलो करना ही करना पड़ेगा, इनको फंडामेंटल प्रिंसिपल्स बोला जाता है। अब इसका शॉर्टकट भी दिया है या फिर लॉजिकली भी चल सकते हैं हम लोग। मैं शॉर्टकट दिया हुआ है सामने तो उसके तो चल रहा है सीबीआई ऑफिस, ठीक है, सीबीआई ऑफिस। अगर आपको एथिकल रहना है तो सबसे important C stand for confidentiality, आपको आपके क्लाइंट की जानकारी को कॉन्फिडेंशियल रखना होगा। इसके दो ही एक्सेप्शन है, इफ रिक्वायर्ड बाय लॉ और परमिटेड बाय क्लाइंट। एथिकल रहने में बहुत इंपॉर्टेंट है क्लाइंट को प्रोटेक्ट करना और प्रोटेक्ट करने के लिए चीजों को कॉन्फिडेंशियल रखना। फिर again C stand for competence, ठीक है। ऑडिट को लगने वाले बहुत सारे, आ, बहुत सारे लॉ, रूल्स, रेगुलेशंस और स्टैंडर्ड्स होते हैं। हमेशा खुद को रेगुलर बेसिस पे नॉलेज अटेंड कर करके खुद को अपडेटेड रखिए और अपडेटेड रखकर आप केयरफुली काम करिए ताकि काम सिस्टमेटिकली लॉ, रूल्स, रेगुलेशंस और स्टैंडर्ड्स के हिसाब से काम हो, ठीक है। डिलीजेंटली मतलब क्या, केयरफुली, थरोली, टाइमली काम करना। फिर बी फॉर बिहेवियर, प्रोफेशनल भी मतलब लॉ का सम्मान करिए, अकाउंट और ऑडिट को लगने वाला जो पूरा लॉ है उसका सम्मान करिए, उसके हिसाब से आपको ऑडिट का काम करना चाहिए। ऐसा कुछ भी काम मत करिए जिससे इंस्टीट्यूट का नाम खराब होता हो, discredit. I is integrity, being honest सबसे इंपॉर्टेंट, ऑनेस्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड हमेशा रहिए। इनफैक्ट इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी मतलब ऑनेस्टी से काम करना, बीइंग स्ट्रेट फॉरवर्ड। इसमें ये भी लिखा हुआ है कि सपोज अगर काम करते वक्त आपको कोई, अ, कम्युनिकेशन आपको पता चला, कम्युनिकेशन या फिर उससे बड़ा रिटर्न्स या उससे बड़ा कोई रिपोर्ट आपको पता चली या कोई भी दूसरा कम्युनिकेशन जहां पे आपको पता है कि चीजें आरओएम है, रेकलेसली बनाई गई है, रेकलेसली बनाई गई है, केयरलेसली बनाई गई है, या फिर चीजों में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें ओमिटेड है या फिर मिसलीडिंग है, अगर ऐसी चीजें आपको दिखने लगे तो आप ऑनेस्ट लोग हो, आपने उससे खुद को डिसएसोसिएट करना चाहिए, अलग हो जाना चाहिए। फिर ऑब्जेक्टिविटी मतलब जब भी जानकारी मिले उसको जब आपको इंटरप्रिट करना है, जजमेंट्स बनाने हैं, तो आपने अनबायस्ड होना चाहिए। इसका मतलब आपने क्या अवॉइड करना चाहिए, ठीक है, खुन्नस, बिकना, झुकना। स्ट्रांग ओपिनियन होता है, हम किसी को बहुत पसंद करते हैं फिर किसी के अगेंस्ट होते हैं, ऐसे strong opinions favourable unfavourable avoid करिए। पर्सनल बेनिफिट के लिए कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, बस पर्सनल बेनिफिट के लिए काम मत करिए, उसको लेकर इंटरप्रिटेशन मत करिए, बिकिए मत, और किसी के इन्फ्लुएंस में आके एक्सटर्नल प्रेशर में आकर काम मत करिए। ऑडिट से रिलेटेड सारे जजमेंट्स आप ठंडे दिमाग से अनबायस्ड होकर चले। अवॉइड खुन्नस, अवॉइड बिकना, अवॉइड झुकना।
फिर एक बहुत खास बात, अब यहां पर ये तो एथिकल रिक्वायरमेंट है, इसके अलावा इंडिपेंडेंट मतलब लीगली, पर्सनली, प्रोफेशनली किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना, किसी क्लाइंट से डिपेंडेंट नहीं होना, किसी पे बहुत जुड़ के नहीं रहना क्लाइंट से। इंडिपेंडेंस ऑफ माइंड होना चाहिए। लीगली, पर्सनली, प्रोफेशनली हम डिपेंडेंट, फाइनेंशियली डिपेंडेंट नहीं है। दिखना भी चाहिए, लोगों को दिखना भी चाहिए कि हाँ ये ऐसा नहीं है, तो होना भी चाहिए और थर्ड पार्टीज को, सोसाइटी को दिखना भी चाहिए। इंडिपेंडेंस रहने से आपकी ताकत ऑनेस्ट रहने की, अनबायस्ड रहने की, प्रोफेशनल स्केप्टिज्म की बढ़ जाएगी। अभी प्रोफेशनल स्केप्टिज्म का मतलब हम देखेंगे। ऑडिट में आपको एथिकल भी रहना पड़ता है, ओसीबीआई वाले प्रिंसिपल्स भी फॉलो करने पड़ते हैं, साथ में इंडिपेंडेंट भी रहना पड़ता है। लेकिन बाकी असाइनमेंट्स में जैसे अकाउंटिंग, अकाउंटिंग, टैक्सेशन, कंसल्टेंसी, इसमें सिर्फ आपको एथिकल रहना पड़ेगा, इंडिपेंडेंट नहीं भी रहे तो चलता है। प्रोफेशनल स्केप्टिज्म मतलब क्या? ऑडिट के दौरान आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी, हमेशा अलर्ट रहिए और दिमाग पे रखिए, हो सकता है कि इसमें झूठ बोला गया हो, आपको बेवकूफ बनाया गया हो, इसलिए चीजों पे ब्लाइंडली रिलाई मत करिए। इसके लिए क्या करना चाहिए? क्वेश्चनिंग माइंड, हमेशा क्वेश्चनिंग माइंड और क्रिटिकल असेसमेंट। सवाल पूछिए इंफॉर्मेशन को लेकर और क्रिटिकली उसको एनालाइज करिए, इसमें क्या चीजें होती है, सी फार वाली चीजें। हमेशा सोचिए कि मेरे पास जो सबूत है उससे मिसमैच तो नहीं हो रहा है, कोई कॉन्ट्रडिक्शन तो नहीं है इस एविडेंस में और पहले के एविडेंस में। हमेशा कॉन्ट्रडिक्शन इसके बारे में सोचो, हमेशा ये सोचो कोई इंटेंशनली तो ऐसा नहीं कर रहा, इसमें फ्रॉड के चांसेस तो नहीं है, ठीक है। हमेशा स्टैंडर्ड्स में जितना लिखा है उससे ज्यादा भी आप प्रोसीजर परफॉर्म कर सकते हैं, एडिशनल भी जरूरत पड़ने पर रुकिए मत कि स्टैंडर्ड्स में इतना लिखा है तो इतना ही करेंगे। और रिलायबिलिटी है क्या, डॉक्यूमेंट रिलायबल है क्या, उसमें कोई ऐसे इंडिकेशन तो नहीं जो सजेस्ट करते हो that something is wrong. C FAR वाले पॉइंट्स के प्रोफेशनल स्केप्टिज्म को अगर आपको इंप्लीमेंट करना है तो आपको सी फार वाले पॉइंट्स को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, ओवरलुकिंग, जल्दबाजी में चीजें आपसे छूट जाएंगी, ऐसा काम नहीं होगा। ओवर जनरलाइजेशन, बस एक दो चीजों को चेक करके हजार के बारे में ओपिनियन बना लिया, ओवर जनरलाइजेशन नहीं होगा। इनअप्रोप्रिएट अजम्पशन, सीनियर है तो ऑनेस्ट होगा, सोसाइटी में नाम है तो बड़ा होगा, ऐसी चीजें नहीं होगी। आप इसको मिस इंटरप्रिट भी मत करिए। हाँ, क्वेश्चनिंग माइंड और क्रिटिकल असेसमेंट ये आता है। करना क्या है, प्रोफेशनल स्केप्टिक जब भी जानकारी मिले केयरफुली उसको इवैल्यूएट करिए, कोई इशू नहीं मिलता उस पर पूरा विश्वास दिखाइए। अगर आपको इंडिकेटर है कोई डाउट के तो उसकी ज्यादा ऑडिट प्रोसेस करिए, मॉडिफाई करिए ऑडिट प्रोसीजर। इसका मतलब ये नहीं है कि लोगों की ऑनेस्टी पे हम शक करते फिरे, नहीं नहीं, हम बोल रहे हैं ब्लाइंड फेथ मत करिए। आप पहले प्रोफेशनल स्केप्टिज्म लगाइए, कोई भी इंसान हो, मोदी जी भी हो, कोई भी हो, प्रोफेशनल स्केप्टिज्म को लगाइए। जब कुछ नहीं मिलता तो पूर्ण विश्वास करिए। इसका मतलब यह है बस सोच समझ के विश्वास करिए, आदमी कोई भी हो। फिर ऐसे 210 में जब भी बंदा आता है तो ऑडिट करवाने के लिए pre condition, premises of audit, basics of audit भी इसको बोला जाता है, उसको आप फुलफिल करिए। देखिए है क्या बराबर। पहला, मैनेजमेंट क्या तू अग्रीमेंट में मुझे लिख कर देने के लिए तैयार है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना तेरी जिम्मेदारी है, इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके लिए जो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम लगता है वो भी तू बनाएगा, और सब बनाने के बाद में सारी इंफॉर्मेशन मेरे साथ में शेयर करेगा, तूने जितने भी वर्किंग नोट बनाए सब मेरे को देगा, इसके अलावा मैं तेरे को कुछ भी मांगूँगा वो भी तू मुझे बना कर देगा, और मैं ये इंफॉर्मेशन से रिलेटेड ऑडिट से रिलेटेड जिससे चाहे जो चाहिए एम्प्लॉय से बातचीत कर सकता हूँ, पूछताछ कर सकता हूँ। अग्रीमेंट में ये बातें लिख कर देगा क्या, ठीक है। और दूसरा, तू जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क यूज कर रहा है, ठीक है, वो एक्सेप्टेबल क्वालिटी का होना चाहिए, it should be of acceptable quality, अच्छा होना चाहिए। जनरली इंडिया में शेड्यूल थ्री ए एस है जो अच्छा ही होता है। अगर प्री कंडीशन में से एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं होती है तो असाइनमेंट को एक्सेप्ट मत करिए unless it is required by law. अगर गवर्नमेंट ऑडिट वगैरह ऐसा कुछ है और उसमें अगर मैंडेटरी है तो। फिर इसके बाद limitation on scope prior to audit engagement, ये जब बातें चलती रहती है उससे पूछताछ करते थे, उस दौरान क्या बंदा कोई हमारे ऊपर रिस्ट्रिक्शन डाल रहा है क्या, क्या कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन डाल रहा है कि मुझे आगे जाके डिस्क्लेमर देना पड़े? अगर ऐसी रिस्ट्रिक्शन डाला है आगे आगे डिस्क्लेमर देना पड़े, आज असाइनमेंट ही एक्सेप्ट मत करिए। जब भाई सामने फ्यूचर देख लिया मैंने, बर्बादी बर्बादी है, डोंट, ठीक है, बिल्कुल भी आप जाकर आप इसके अंदर ही असाइनमेंट एक्सेप्ट ना करें। एंगेजमेंट लेटर, एंगेजमेंट लेटर में इन जनरल क्या बातें होती है, किस तरह का असाइनमेंट है, क्या चेक करना है, क्या चेक करना है, क्या रिपोर्ट करना है और कितनी चीजें कवर्ड है, पूरी कम, पूरा ग्रुप, पूरी कंपनी, कुछ ब्रांचेस, नेचर ऑफ असाइनमेंट समझा जाता है, स्कोप समझाया जाता है, क्या जिम्मेदारी रहेगी दोनों पार्टीज की, मैनेजमेंट की और ऑडिटर की। जनरली ये बातें बनाई जाती है। इसकी दो कॉपी होती है, ऑडिटर साइन करके दोनों क्लाइंट को भेजता है, क्लाइंट एक कॉपी खुद के पास रख लेता है साइन करके, एक ऑडिटर को भेजता है। मिसअंडरस्टैंडिंग कम होती है, ठीक है। मैंडेटरी ऑडिट के लिए तो इंपॉर्टेंट है, वॉलंटरी के लिए तो और भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस मैंडेटरी ऑडिट्स में तो ऑडिट से रिलेटेड लॉ रूल्स रेगुलेशंस कुछ होते हैं, वॉलंटरी में कुछ भी नहीं होते, तो इसका इंपॉर्टेंस और बढ़ जाता है। पार्टनरशिप्स इन सब में और बढ़ जाता है, करेक्ट। अभी ऐसे दो, ये तो इन जनरल बात बोली थी, दो सौ दस के अंदर क्या लिखा हुआ है कि एंगेजमेंट लेटर बनाना मैंडेटरी है, रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए, इसमें इंपॉर्टेंट क्लॉजेस, पांच इंपॉर्टेंट क्लॉज होने चाहिए। पहले ऑब्जेक्टिव, क्या चेक करने आए हैं, क्या बताने वाले, क्या ओपिनियन देने वाले हैं, और स्कोप, पूरा ग्रुप, पूरी कंपनी या ब्रांच, या फिर कुछ ही फाइनेंशियल आइटम्स, स्कोप भी बताते हैं उसमें। फिर मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारी रहेगी और फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते वक्त वो क्या फ्रेमवर्क फॉलो करेंगे। फिर ऑडिटर की क्या जिम्मेदारी रहेंगी और वो जो ऑडिट रिपोर्ट बनाएँगे उसका एक्सपेक्टेड फॉर्म और कंटेंट क्या रहेगा, इसके बारे में लिखा है। पांच बातें मैंडेटरी है। अगर लॉ रूल्स रेगुलेशन के अंदर ये पांच बातें ऑलरेडी दी है तो फिर अलग से कोई एंगेजमेंट लेटर हमको बनाने की जरूरत नहीं है। No need to make a separate engagement letter. फिर एक लेटर जाएगा कि भैया हम लॉ पढ़ चुके हैं, रूल्स रेगुलेशन हम समझ चुके हैं, हमारी जिम्मेदारी हम समझ चुके हैं, आप भी साइन करके हमको बोल दिए कि आप भी इसको एक्सेप्ट करते हो ना, हाँ, लेकिन प्री कंडीशन वाले तो बातें आप हमको लिखकर कंफर्म कर दीजिए।
Engagement letter in recurring audits, in recurring audit, recurring audit मतलब वो ऑडिट जो हम लोग बार-बार करते हैं उसको रिकरिंग ऑडिट हम लोग बोलते हैं। तो ऐसा है कि बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है रिकरिंग ऑडिट में इसको, रिकरिंग ऑडिट में बार-बार इसको बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन सर्कमस्टांसेस देखकर आ, देखना पड़ेगा कि इस बार फिर से बना, बनाना चाहिए क्या। जनरली हम लोग एक लेटर लिखते हैं कि जो पुराना लेटर था एक साल पहले का, दो साल पहले का, तीन साल पहले का, टर्म्स एंड कंडीशंस वैसे ही रहेगी, लेकिन नया बनाना क्या, रिवाइज करना क्या, पहले एक्सटर्नल चेंजेस पे ध्यान दो। अगर लॉ रूल्स रेगुलेशन बन गए, बदल गए जो अकाउंटिंग और ऑडिटिंग को लगते हैं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क बदल गया, मैनेजमेंट के साइड में चेंजेस है, ओनरशिप बदल गई, उसके नीचे सीनियर मैनेजमेंट बदल गया, वो जो धंधा कर रहे हैं वो बदल गया, मिसअंडरस्टैंडिंग है उनके मन में, हमसे अलग अलग रिपोर्ट मांग रहे हैं जो हमारी जिम्मेदारी में नहीं आता है, ऑडिटर की तरफ से काम करने का तरीका बहुत बदल गया, मैनुअल से ऑटोमेट में शिफ्ट हो गए, रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट बदल गई है। तो फिर ऐसे केस में हम लोग, इस केस में हमने रिवाइज्ड एंगेजमेंट लेटर के बारे में सोचना। चलिए, चेंज इन टर्म्स, क्या एक बार टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट फिक्स होने के बाद में बदल सकते हैं क्या? बिल्कुल बदल सकते हैं। जनरली क्यों बदलते हैं? जनरली मैनेजमेंट की तरफ से, मैनेजमेंट की ज़रूरतें बदल जाती है, नए बिजनेस आ गए, नए ब्रांचेस आ गए, नए लोकेशंस आ गए, और हमसे ज़्यादा चीज़ें एक्सपेक्ट करना चाहते हैं, ज़्यादा सर्टिफिकेट्स वो चाहते हैं, इसलिए हो सकता है मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई उनके मन में, सीएमआर के लिए हो सकता है, या फिर वो हमारे ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन डालना चाहते हैं, ये विजिट मत करो, इससे बात मत करो, उससे बात मत करो। जब भी ऐसा हो कि चेंज टर्म्स बदलना चाहते हैं, आप उसको समझिए कि क्या है चेंजेस। भाई आप हमारा टाइम कम करना चाहते हो, फीस कम करना चाहते हो, कुछ ब्रांचेस निकाल देना चाहते हो, इज इट जस्टिफाइड? अगर जस्टिफाइड है, हो सकता है जस्टिफाइड हो क्योंकि कंपनी का बिजनेस कम हो गया है, डीमर्जर हो चुका है, जस्टिफाइड है तो बस आप राइटिंग में न्यू टर्म्स को राइटिंग में लिख लीजिए और रिवाइज्ड एंगेजमेंट लेटर के हिसाब से काम करिए। अगर जस्टिफाइड नहीं है तो आप बोलिए कि नहीं, जो पुराना एंगेजमेंट लेटर उसके हिसाब से काम होगा। आप नहीं चाह, नहीं मान रहे हो, बुरी बात है बहुत ही, नहीं मान रहे हो, ठीक है, विड्रॉ करिए फ्रॉम द असाइनमेंट। और जितने भी लोगों को कम्युनिकेट करना, जब हम रिजाइन करते हैं तो हमारी प्रोफेशनल जिम्मेदारी बनती है तभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को, आरओसी को, सीएजी को, सबको इन्फॉर्म रखे, उसको आप इन्फॉर्म कर दीजिए डायरेक्ट, दैट्स इट। फिर कभी-कभी ऑडिटर हमारे पास में आता है, कभी-कभी क्लाइंट हमारे पास में आता है, ऑडिटर को अपॉइंट करे तो ऑडिट करने के लिए, इससे पहले कि वो अपना असाइनमेंट पूरा करे, कंप्लीट करे, वो बोलता है lower level of assurance, audit से रिव्यू पे शिफ्ट हो जाओ, audit is high level of assurance, reasonable से मॉडरेट पे शिफ्ट हो जाओ, या फिर बोलते हैं कि आप रिव्यू से अग्रीड अपॉन प्रोसीजर मतलब नो अश्योरेंस पे शिफ्ट हो जाओ। अगर रीजनेबल जस्टिफिकेशन है, समय कम है, सिचुएशन वैसी है और आप तो ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है कि जस्टिफाइड है और मैं नया काम अच्छे से करके मैं रिपोर्ट दे पाऊंगा तो ठीक है, अच्छी बात है, आप नया असाइनमेंट आप ले लीजिए, रिवाइज टर्म ऑफ एंगेजमेंट आप नया असाइनमेंट कर लीजिए। अब पहले का काम हो सकता है आपको यूज आ जाए, आप रिलेवेंट हो, काम का हो, यूज भी आ जाए। जब आप रिपोर्ट दो, फाइनल रिपोर्ट नए एंगेजमेंट नए असाइनमेंट में, तो जनरली आप रेफर मत करिए पुराने इसको, कंफ्यूजन क्रिएट होगा लोगों के मन में। पुराने असाइन पुराने असाइनमेंट उसके अंदर क्या प्रोसीजर आपने परफॉर्म करते हो उसको आप रेफर मत करिए। लेकिन अगर अग्रीड अपॉन प्रोसीजर वाला काम है, अग्रीड अपॉन प्रोसीजर मतलब लिमिटेड 3 से 4 5 6 स्टेप जितनी हमारे बीच में अग्री उतना करना, वहां पे क्या असाइनमेंट का नेचर ही ऐसा है कि उसकी रिपोर्ट में बताना पड़ता है क्या क्या स्टेप्स परफॉर्म की गई, तो शायद वहां हमको बताना पड़े कि ओरिजिनल एंगेजमेंट में हमने ये ये स्टेप परफॉर्म की थी और फिर नए एंगेजमेंट में हमने इतनी स्टेप्स परफॉर्म की थी। ऐसे 220 क्वालिटी, क्वालिटी मतलब क्या, ऑडिट क्वालिटी मतलब क्या, जब असाइनमेंट का पूरा काम, work of the assignment is as per legal requirement, regulatory requirement and professional standards, पूरा काम सिस्टमेटिकली हो रहा है एल आर, आर आर और पी एस के हिसाब से, और आखिरी में जो रिपोर्ट बन रही है लाजवाब रिपोर्ट बन रही है, बहुत ही रिलायबल अच्छी क्वालिटी की रिपोर्ट बन रही है, तो उसको हम लोग, इसको हम बोलते हैं क्वालिटी। अब एस क्यू सी 1 है जो हमको फर्म लेवल क्वालिटी कंट्रोल्स, मतलब फर्म लेवल पे ऐसे क्या सिस्टम्स होने चाहिए, ऐसे क्या प्रिंसिपल्स और पॉलिसीज होनी चाहिए ताकि फर्म में होने वाले जितने भी अश्योरेंस एंगेजमेंट्स है और रिलेटेड असाइनमेंट है उन सब की क्वालिटी मेंटेन हो। और ऐसे 220 is for engagement level, engagement level quality control, ऐसा ऐसा कैसे हम लोग फर्म लेवल पे जो सिस्टम्स, रूल्स, रेगुलेशन, पॉलिसीज बनी है उसको हम कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं असाइनमेंट लेवल पे, how we can do implement while doing audit of historical, उसका इंप्लीमेंटेशन कैसे करें, उसके लिए engagement level quality control standards है। Objective क्या है कि क्वालिटी ऑडिट हो, ऑडिट का जो परफॉर्मेंस हो वो अच्छे क्वालिटी का हो, ठीक है, ताकि जो पूरा काम है, Objective यही है ताकि पूरा काम systematically as per legal requirement, उससे छोटे रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से हो, ताकि रिपोर्ट्स रिलायबल बने। अगर ऑडिट की क्वालिटी को मेंटेन करना है तो आपको 6 एलिमेंट्स पे ध्यान देना पड़ता है। एस क्यू सी 1 भी यही बोलता है और एस ए 220 बोलता है कि आपको 6 एलिमेंट्स पे ध्यान देना होगा। कौन से है ये 6 एलिमेंट्स? सबसे पहले लीडर, लीडर को जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी क्वालिटी मेंटेन करने की और सबको एनकरेज करना पड़ेगा, इंस्पायर करना पड़ेगा क्वालिटी मेंटेन करने के लिए। फिर ह्यूमन, सिर्फ अकेले लीडर से बात नहीं चलेगी, अच्छे sufficient number of good quality हमारे पास में टीम भी होनी चाहिए, ह्यूमन रिसोर्स होना चाहिए। ये लोग एथिकल होने चाहिए, they should be ethical, ethical principles को फॉलो करने वाले लोग होने चाहिए, एथिकल इंडिपेंडेंट। इन्होंने सोच समझ के असाइनमेंट्स एक्सेप्ट करने चाहिए, अच्छे लोगों के अच्छे क्लाइंट के असाइनमेंट लेने चाहिए ताकि आप अच्छा क्वालिटी ऑडिट करके आगे बढ़ सको। फिर एक्सेप्ट करने के बाद एंगेजमेंट परफॉर्मेंस।
अच्छा होना चाहिए कि भाई सिस्टमेटिकली काम होना चाहिए और काम खत्म होने के बाद में मॉनिटरिंग होनी चाहिए। असाइनमेंट्स खत्म हो गए उनका इंस्पेक्शन होना चाहिए और ओवरऑल फर्म कैसी चल रही है, क्वालिटी काम हो रहा है ना, उसका मॉनिटरिंग होना चाहिए। तो इंस्पेक्शन एंड मॉनिटरिंग मैं बोलूंगा, उन्होंने सिर्फ मॉनिटरिंग पे जोर दिया है। तो छह चीजें होनी चाहिए, पहले लीडर, फिर अच्छी टीम, ये लोग एथिकल, सोच समझ के काम ले, काम लेने के बाद अच्छे से परफॉर्म करे और मॉनिटरिंग हो। अब लीडर से लेकर बात, सबसे पहले लीडर कौन होता है? एंगेजमेंट पार्टनर। एंगेजमेंट पार्टनर मतलब कौन? हमारे फर्म में का ऐसा, हमारे फर्म में का वो पार्टनर या फिर कोई भी पर्सन जिसके ऊपर जिम्मेदारी है कि बेटा तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एंगेजमेंट को अच्छे से करवाना और उसकी अच्छी, उसकी रिपोर्ट अच्छे से बनवाना, उसको हम एंगेजमेंट पार्टनर बोलते हैं। इंडिया में लेकिन सिर्फ पार्टनर ही असाइनमेंट को लीड करता है और साइन करता है, बाकी लोगों को परमिशन नहीं होती। तो अदर पर्सन्स की जब मैं बात करता हूं तो वो इतना रेलेवेंट नहीं है इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में। फिर आगे, ठीक है, कभी-कभी इंडिया के बाहर ऐसा होता होगा कि कोई पर्टिकुलर असाइनमेंट करना है तो और अप्रूवल लगता है किसी अथॉरिटी से, तो उसके पास में वो अप्रूवल्स और वो अथॉरिटी भी होनी चाहिए। अगेन इंडिया में ऐसी जरूरत नहीं है। तो अगर मैं टेक्निकल डेफिनेशन बोलूँ, एंगेजमेंट पार्टनर मतलब ऐसा व्यक्ति जिसकी जिम्मेदारी है असाइनमेंट को परफॉर्म करके रिपोर्ट देना और उसके पास में प्रॉपर अथॉरिटी से प्रॉपर परमिशन भी है। फिर एंगेजमेंट लीडर कौन है, एंगेजमेंट पार्टनर, उसका मतलब बताइए, जिम्मेदारी क्या है उसने। भाई बाकी किसी चीज की जिम्मेदारी कोई भी ले, लेकिन क्वालिटी को बरकरार रखने की जिम्मेदारी, क्वालिटी को बरकरार रखने की जिम्मेदारी हमारे बंधु ने, हमारे बंदे ने लेनी चाहिए। उसके, उसके एक्शंस, उसकी, उसके स्पीच, उसके मैसेजेस, उसकी बातें हमेशा ऐसी होनी चाहिए जो ये बोले कि क्वालिटी बहुत ज़रूरी है, नेसेसरी है, इसके साथ आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हो। और उन्होंने, उसने इन सब के थ्रू चार बातों पे ध्यान देना चाहिए। पहले दो बातें तो डेफिनेशन वाली है कि सभी लोगों को सूचित किया जाता है पूरा काम, लीगल रिक्वायरमेंट्स, रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स और फिर आ, उससे कम प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से हो, रिपोर्ट सोच समझ के अप्रोप्रिएट रिपोर्ट बने। फिर अगले जो दो पॉइंट है, अदर पॉइंट्स, वो फोकस कर रहे हैं कि भाई फर्म के क्वालिटी कंट्रोल, फर्म की जो पॉलिसीज है क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए जो सिस्टम है उसको अच्छे से समझे सब लोग और उसके, उसको, उसको समझे, उस पर भरोसा करे, उसके हिसाब से काम करे। और बिल्कुल बिना डर के कभी भी कोई आपके, आपके दिल में कोई डाउट आता है, पर, परेशानी होती है, बिना किसी डर के बिंदास शेयर करे एंगेजमेंट पार्टनर के साथ, ताकि अगर कोई पुअर क्वालिटी इशू है उसको दूर किया जा सके। फिर इन लोगों को एथिकल रहना पड़ेगा, एथिकल और इंडिपेंडेंट रहना पड़ेगा। एथिकल रहना, एथिकल प्रिंसिपल्स तो हम पढ़कर आए, अभी पढ़कर आए हम ऐसे 200 के अंदर। एसक्यूसी 1 ये बोलता है कि ऐसी पॉलिसीज और प्रोसीजर्स हो कि पूरी फर्म के अंदर जितने भी लोग हैं वो एथिकल प्रिंसिपल्स पे चले और इंडिपेंडेंट रहे। ऐसे 220 भी बोलता है, ऐसे 220 बोलता है कि एंगेजमेंट पार्टनर की जिम्मेदारी है कि उसकी टीम एथिकल और इंडिपेंडेंट है ना, ठीक है।
आ, और वो बोलता है कि भाई देखो एंगेजमेंट पार्टनर, हम भरोसा फर्म लेवल पे जो पॉलिसीज प्रिंसिपल्स बने हैं टीम को एथिकल और इंडिपेंडेंट रखने के लिए, उसको सही मान करके उसको आप इंप्लीमेंट, उसको आप बिल्कुल भरोसा करिए और उसको आप इंप्लीमेंट करते जाइए। इसके लिए आप क्या करिए, इंक्वायरी करिए, किसी के पास कंपनी के शेयर्स है क्या, कोई कंपनी का रिश्तेदार है क्या, कोई पास्ट एम्प्लॉय है क्या, इंक्वायरी के डेटा कलेक्ट करिए, इवैल्यूएट करिए, छोटी मोटी बातों को इग्नोर करिए, बड़ी बातें होंगी तो टीम को बदलिए, ज़्यादा सुपरविजन करवाइए ऐसे बंदों का, उसको ज़्यादा टाइम अलोकेट करिए ताकि ये जो इश्यूज है उसको कंट्रोल किया जा सके, अगर एथिकल इश्यूज है तो। ये थोड़ी सीक्वेंस आगे पीछे हो गई है। पहले आता है लीडर, पहले आता है लीडर, फिर आता है ह्यूमन रिसोर्स, और फिर तीसरे नंबर पे आता है हमारा एथिकल रिक्वायरमेंट। ह्यूमन रिसोर्स, भाई फर्म के अंदर अगर आपको क्वालिटी वर्क करना है, सफिशिएंट नंबर ऑफ लोग होने चाहिए, पढ़े लिखे नॉलेजेबल कॉम्पिटेंट लोग होने चाहिए, जिनके पास में टाइम टीम इक्विपमेंट्स हो और वो एथिकल प्रिंसिपल्स पे काम करना चाहते हो, ताकि काम सिस्टमेटिकली बार बार रिपीट होता है as per law rules and regulations और रिपोर्ट अच्छी बने। इसमें कौन सी फर्म के अंदर रिक्रूटमेंट रेगुलर बेस पे एस्टिमेशन होना चाहिए, कितने लोग लगते हैं, क्या कॉम्पिटेंस और क्या कैपेबिलिटीज उनके अंदर होनी चाहिए। रिक्रूटमेंट की एक अच्छी प्रोसीजर होनी चाहिए कि अच्छे लोग, अच्छे लोग, ऑनेस्ट लोग, इंटीग्रिटी वाले लोग, नॉलेज वाले लोग सिलेक्शन हो। जो टेस्ट आप डिजाइन कर रहे हो, जो इंटरव्यू प्रोसेस आप डिजाइन कर रहे हो वो अच्छा हो। फिर रेगुलर बेसिस पे उनका परफॉर्मेंस इवैल्यूएट हो, उसके बेस पे उसको बेनिफिट्स मिले, उनका उनका कंपनसेशन, उनका प्रमोशन, करियर डेवलपमेंट उनके परफॉर्मेंस पे डिपेंडेंट होना चाहिए। अब अच्छा लीडर है, अच्छी टीम है और एथिकल है ये लोग, सोच समझ के असाइनमेंट को लीजिए क्योंकि ऑडिट कोलैबोरेटिव एक्टिविटी है। सोच समझ के असाइनमेंट को लेना है। चार बातों को सोचना पड़ेगा, सामने वाला बंदा ऑनेस्ट है ना, इंटीग्रिटी वाला है ना, क्योंकि उसके हम भरोसा करने वाले हैं। फिर हमारी टीम कॉम्पिटेंट है ना, हमको स्पेस का काम आता है ना, हमको ई कॉमर्स का काम आता है ना, हमको इंश्योरेंस का काम आता है ना, वो हम लोगों को देखना पड़ेगा। हम एथिकल रह पाएंगे ना, हम एथिकल इंडिपेंडेंट रह पाएंगे ना, ठीक है, हम कुछ इश्यूज तो नहीं है हमारे टीम में, बहुत सारे रिश्तेदार या शेयर होल्डर्स या बिजनेस रिलेशन वाले तो लोग तो नहीं है, ये आप देख लिए। पहले सामने वाले को इवेल्युएट किया, दो बातें हमारी देखी, फिर जो बहुत बड़ी बातें हुई होंगी इस असाइनमेंट में, पुराने असाइनमेंट में, वो भी सोच लीजिए। ऐसी चार बातें देखनी चाहिए। अगर असाइनमेंट एक्सेप्ट करने के बाद में कभी, अगर बाद में कभी ऐसी चीजें नजर आती है, असाइनमेंट एक्सेप्ट करने के, असाइनमेंट एक्सेप्ट करने के बाद, बाद अगर ऐसे इश्यूज नजर आते हैं कि भाई मुझे पहले पता होता तो मैं असाइनमेंट छोड़ देता, तो इमीडिएटली प्रॉम्प्ट एक्शन, बाकी पार्टनर से मिलकर बात करेगी क्या मुझे एक्शन स्टेप मुझे लेना होगा। अब असाइनमेंट लेने के बाद एंगेजमेंट परफॉर्मेंस, भाई काम बहुत सिस्टमेटिकली अच्छे से हो ताकि लॉ रूल्स रेगुलेशन का कंप्लायंस हो, स्टैंडर्ड्स का, रिपोर्ट अच्छी बने, ठीक है।
पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए फर्म के अंदर। पॉलिसीज और प्रोसीजर्स की भाई टीम को डायरेक्शन कौन देगा, दिशा कौन दिखाएगा, उनका काम सुपरवाइज कौन करेगा, जूनियर का काम खत्म है रिव्यू कौन करेगा, और उनका काम फिर उसके बाद में रिव्यू करने के बाद रिव्यू कौन करेगा, ये सबकी पॉलिसीज प्रोसीजर्स बननी चाहिए। ये रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए, फिजिकल हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो सकता है, सॉफ्टवेयर हो सकता है, एक चेकलिस्ट के फॉर्म में हो सकता है। जनरली इसमें कौन सी बातें होती है, यहाँ पे बोला है कि पॉलिसीज जो काम कैसे हो सिस्टमेटिकली, इसकी पॉलिसीज अपडेटेड होनी चाहिए। लोगों को ट्रेनिंग और कोचिंग देनी चाहिए कि काम कैसे करते हैं स्टेप बाय स्टेप सिस्टमेटिकली। उनको ब्रीफिंग, डायरेक्शन देना, उनके डायरेक्शन देने की बात लिखी होनी चाहिए कि भाई टीम को डायरेक्शन कौन देगा, एंगेजमेंट पार्टनर देगा, सीनियर मैनेजर देगा। फिर जब वो काम करते हैं तो उनको बताना चाहिए कि भाई लॉ, रेगुलेशंस, रूल, स्टैंडर्ड्स के हिसाब से तुम काम करो। उनका एडिक्वेट सुपरविजन होना चाहिए, उनका रिव्यू होना चाहिए। खासकर रिव्यू किसका, जो उन्होंने बहुत बड़े बड़े जजमेंट्स लिए, जो रिपोर्ट बनाई है, उसका रिव्यू होना चाहिए। और हर चीज का डॉक्यूमेंटेशन। अगर इसकी अगर इस तरह सिस्टमेटिकली आपने पॉलिसीज प्रोसीजर्स अगर बना के रखी है अपडेटेड, ताकि पहले ट्रेनिंग हो, फिर डायरेक्शंस ब्रीफिंग हो, काम बराबर हो, सुपरविजन हो, रिव्यू हो चीजों का, फिर रिपोर्ट बने, फिर डॉक्यूमेंटेशन, तो होगा ना, सिस्टमेटिकली काम होगा। मॉनिटरिंग, ठीक है, आपने जो सिस्टम्स बनाकर रखी है आपको रेगुलर बेसिस पे उसको मॉनिटर करना पड़ेगा। फर्म के अंदर पॉलिसीज प्रोसीजर होनी चाहिए कि फर्म में जो ऑडिट करने की सिस्टम है, क्वालिटी ऑडिट मेंटेन करने की सिस्टम है, आज भी वो एडिक्वेट है ना, सभी एरियाज को कवर करती है बदलते समय के साथ। Is it adequate, is it relevant और इज इट ऑपरेटिंग इफेक्टिवली। ये कंटिन्यूअस बेसिस पे रिपोर्ट जनरेट होनी चाहिए, मंथली बेसिस पे, क्वार्टरली बेसिस पे, जिससे ये पता चले कि हमारे सिस्टम्स बराबर काम चल रहे हैं ना। और पीरियोडिक अलग से हम लोग इंस्पेक्शन भी करवा सकते हैं, ठीक है। ऑनगोइंग कंटिन्यूअस भी होना चाहिए। हम लोग कुछ कंप्लीटेड असाइनमेंट का इंस्पेक्शन भी करवा सकते हैं। हमारे सिस्टम्स अच्छे ना, इसका मॉनिटरिंग होना चाहिए, ये कंटिन्यूअस भी हो सकता है। और पीरियोडिकली कुछ असाइनमेंट सिलेक्ट करके देखो क्वालिटी सिस्टम बराबर काम कर रहे हैं ना। पर्पस क्या है? पर्पस बहुत सिंपल है। क्या हमारे सिस्टम ऊपर ही पर्पस कि भाई आज के डेट में are they adequate, relevant to ensure compliance of law हो रहा है और रिपोर्ट अच्छी बन रही है, क्या सिस्टम बराबर बनी हुई है, is it design properly, it is operating effectively. भाई सिस्टम ऐसा हो जो इंश्योर करे कि काम बराबर हो। It should be design and people should be implementing it. Firm के अंदर कुछ कॉम्पिटेंट, अच्छे knowledgeable partner, group of partner, other persons को जिम्मेदार मानना चाहिए कि आपका काम है रेगुलर बेसिस पे ऑडिट क्वालिटी कंट्रोल जो सिस्टम है उसको स्टडी करके, इवैल्यूएट करके रेगुलर अपडेशन उसके अंदर लाया करे।
फिर अदर कॉन्सेप्ट्स का पार्ट है कि भाई ऑडिट का रिलेशन दूसरे दूसरे जो सब्जेक्ट है उसके साथ में, अकाउंट्स बहुत जरूरी है। CAP generally accepted accounting principles का नॉलेज चाहिए, तभी हम लोग चेक कर अकाउंटिंग बराबर है क्या। और ऑडिट करने से हमको समझ में आता है कि अकाउंटिंग प्रोसेस बराबर हुई कि नहीं, तो अकाउंट्स का भी इंपॉर्टेंस है और ऑडिट का भी इंपॉर्टेंस है। अब पहले फाउंडेशन में अकाउंट्स होता है पहला, तो वो ले लिया। फिर फाउंडेशन में लॉ होता है, भाई बिजनेस लॉस का, आपके negotiable instrument contract act, taxation laws का नॉलेज बहुत जरूरी है, ताकि ये समझ सके कि जो ट्रांजैक्शंस हुए हैं फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, वो कितने लीगल है, अगर नहीं है तो उसका इंपैक्ट क्या होगा अकाउंटिंग पे और फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, वो समझ सके। फिर इकोनॉमिक्स, भाई साहब डिमांड, सप्लाई, प्रोडक्शन कॉस्ट का नॉलेज होना चाहिए, ताकि ये समझ सके कि जो एंटिटी के अंदर जो ट्रांजैक्शंस और जो चीजें चल रही है माइक्रो इकोनॉमिक्स के हिसाब से लॉजिकल है ना। मैक्रो इकोनॉमिक्स का नॉलेज होना चाहिए, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, उसके छोटा गवर्नमेंट, ग्रोथ, इन्फ्लेशन, क्यों, ताकि समझ सके कि फ्यूचर के अजम्पशंस और एस्टिमेट्स बराबर है ना। भाई हमारे आ, दोनों का नॉलेज जरूरी है। मैथ्स और स्टैट्स का नॉलेज जरूरी है, ताकि ये समझ सके कि सैम्पलिंग सैम्पलिंग करना सीख जाए, स्टैटिस्टिकल नॉलेज आ जाए, ताकि कॉम्प्लेक्स कैश कैलकुलेशन आसानी से कर सके, नॉलेज जरूरी है। फिर आपका पहले एक सब्जेक्ट हुआ करता था इंटर में एथिक्स, ठीक है, बिहेवियरल साइंसेस, लोगों को समझना और उनका उनका बिहेवियर प्रेडिक्ट करना, लोगों को समझने की आपके अंदर क्षमता होनी चाहिए। क्यों? फाइनेंशियल ऑडिट में हम कंटिन्यूअसली हम लोग क्लाइंट के बहुत सारे लोगों से इंटरेक्ट करते, टीम के लोगों से इंटरेक्ट करते। You should be able to understand आदमी सच बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, डरा हुआ है, क्या प्रॉब्लम है, उससे इंटरेक्ट करके सच बात क्या है और कैसे उसको हम लोग सही दिशा में लेकर चले, काम आता है ऑडिट करते। इंटरनल ऑडिट में हम लोग सिस्टम्स चेक करते हैं और सिस्टम डिपेंडेंट होते हैं लोगों के ऊपर। लोग ऑथराइजेशंस करते, अप्रूवल्स करते, रिकॉर्ड्स मेंटेन करते, रिकंसाइल करते, चीजों को चेक करते, इसलिए उनका बिहेवियर समझना जरूरी है। मैनेजमेंट ऑडिट में टॉप मैनेजमेंट ठंडा दिमाग से चल रहा है ना, अच्छे से सारे बातों को समझ के डिसीजंस ले रहा है ना, क्वालिटी डिसीजन, ये देखना पड़ता है। फिर बिहेवियरल साइंस काम आएगा। Internal control system human beings के ऊपर बेस्ड है और ह्यूमन बींग्स को समझना है तो बिहेवियरल साइंस का नॉलेज जरूरी है। सभी तरह के ऑडिट्स में ये नॉलेज काम आएगा आपको। प्रोडक्शन का नॉलेज होना चाहिए ताकि ये समझ सके प्रोडक्शन कैसा है, भाई भाई बाय प्रोडक्ट है, जॉइंट प्रोडक्ट है, प्रोसेस कॉस्टिंग है, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग है, ताकि उसके हिसाब से कॉस्टिंग निकले और कॉस्ट निकले। प्रोडक्शन का भी थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का नॉलेज होना चाहिए, मार्केट में क्या चल रहा है, गवर्नमेंट क्या कर रहा है फाइनेंस को लेकर, इंस्टीट्यूशंस क्या कर रही है, फाइनेंशियल टेक्निक्स, ताकि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का ऑडिट अच्छे से कर सके, ताकि कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन दूसरों के मुकाबले कैसे वो समझ सके, फाइनेंशियल इनकम एक्सपेंस बराबर है ना वो समझ सके, आर दे रियलिस्टिक रीजनेबल है ना, interest expense, interest income, assets and liabilities, financial asset liabilities. Data processing का नॉलेज होना चाहिए। अरे भाई साहब पूरा रिवोल्यूशन हो गया जिस तरीके से अकाउंटिंग होती है, ठीक है, जिस तरीके से अकाउंटिंग होती है, जिस तरीके से ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होते हैं, डॉक्यूमेंट होते हैं, प्रोसेस होते हैं, रिपोर्ट बनती है, डेटा सेव होता है, रिट्रीव होता है, इसका नॉलेज जरूरी है भाई साहब।
ठीक है, ताकि समझ सके कि ये सिस्टम बराबर काम कर रहे हैं और इसकी मदद से हम नई नई इंफॉर्मेशन रिपोर्ट्स को एक्सट्रैक्ट कर सके। स्कोप ऑफ ऑडिट, स्कोप मतलब जनरली दो बातें होती है, क्या चेक करना है और कैसे चेक करना है। ठीक है, क्या चेक करना है, कैसे, that is called scope. Scope का कभी मतलब होता है कि पूरे ग्रुप का क्या, पूरे कंपनी का क्या, कुछ ब्रांचेस का, उसको भी स्कोप बोलते हैं। और कैसे हम लोग चेक करने वाले हैं, how we are going to check, ये दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन होता है। यहाँ पे इनका ज्यादा फोकस है, हम क्या चेक करते हैं ऑडिट में। ये बेसिक अकाउंटिंग डेटा चेक करते हैं हम लोग सबसे पहले कि जो आपके प्राइमरी बुक्स है, आपके जो सेकेंडरी बुक्स है, वो डेटा उसमें सभी वो कंप्लीट है ना, वो एक्यूरेट है ना, वो रिलायबल है ना। इसीलिए हम लोग इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को समझते हैं, ट्रांजैक्शंस को प्रोसेस करने का सिस्टम, फिर उसको कब कौन अकाउंट करता है और कैसे, अकाउंटिंग सिस्टम को समझते हैं। तो पहले डिस्कस किया कि हम क्या चेक करते हैं, बेसिक अकाउंटिंग डेटा बराबर है ना, इसलिए पहले इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को स्टडी करके चेक करते, अकाउंटिंग सिस्टम को चेक करते, फिर data, basic primary data, ledger का data, trial balance, financial statement बराबर दिख रहे हैं ना। हमारा फोकस फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर भी कि भाई उसका प्रेजेंटेशन, उसका क्लासिफिकेशन, उसका नोट्स टू अकाउंट्स का डिस्क्लोजर बराबर है ना, इस पे भी हमारा ध्यान होता है। भाई बेसिक डेटा अच्छा होना चाहिए और वो अच्छे तरीके से प्रेजेंट भी होना चाहिए, तभी लोगों को समझेगा ना। इसमें हम तीन चीजों पे और ध्यान देते हैं। मैनेजमेंट को बहुत जजमेंट लगाना पड़ता है, एईडी, अकाउंटिंग पॉलिसी, एस्टिमेट और डिस्क्लोजर, इसको भी ध्यान। तो स्कोप में हमारा फोकस बेसिक अकाउंटिंग डेटा पे भी है, इसलिए पहले सिस्टम चेक करते, फिर डेटा को चेक करते, फिर इसको किस तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है इस पे भी है, और जजमेंट्स पे भी है। इन चीजों पे ध्यान देना, ये स्कोप ऑफ ऑडिट है, किन चीजों पे हम ध्यान दे रहे हैं। क्या नहीं करना चाहिए चेकिंग करते वक्त, कोई भी बहुत टेक्निकल चीजें हो जो इंजीनियर्स, इंजीनियर्स डॉक्टर्स को समझ में आती है, वो चीजें चेक करने के लिए नहीं उतरना चाहिए हम लोगों ने। और अगर मैनेजमेंट आपको रोके कुछ एरियाज को चेक करने के लिए, कुछ चीजों को चेक करने के लिए, तो देखना चाहिए कि उससे सबूत की कमी महसूस हो रही है क्या। अगर हो रही है तो ऑडिट रिपोर्ट में लिखना पड़ेगा। स्कोप एंगेजमेंट लेटर में साफ-साफ मैनेजमेंट को पहले ही बता दो कि मैं ये चीजें चेक करने वाला हूँ, ये चीजें कवर करने वाला हूँ, बेसिक अकाउंटिंग डेटा भी चेक करूंगा, तेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रेजेंटेशन भी देखूंगा, तेरे जजमेंट्स भी देखूंगा, पहले ही मैं समझा दे रहा हूँ। ऑडिट रिपोर्ट में भी पढ़ने वालों को पता होना चाहिए कि मैंने क्या चेक किया है। एंगेजमेंट लेटर में साफ-साफ रखो ताकि मैनेजमेंट के मन में कंफ्यूजन ना हो। ऑडिट रिपोर्ट में भी इसका ग्लिम्प्स दो ताकि पढ़ने वाले को पता रहे कि भैया बंदे ने क्या-क्या चीजें चेक करके रिपोर्टिंग दी है, ताकि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग और मिसकम्युनिकेशन भी ना रहे। ऑडिट में हम लोग बिजनेस ओरिएंटेड जनरली तो कवर करते ही है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस भी चेक कवर होती है, कवरेज ऑफ एंटिटीज हम डिस्कस कर रहे हैं। काफी जगह तो मैंडेटरी है, आपके ग-, आपकी कंपनी अगर है सेक्शन 8 कंपनी है मैंडेटरी है, जहां पे गवर्नमेंट ग्रांट लाइसेंस मिले वहां पे मैंडेटरी है, टैक्स एग्जेम्पशंस मिले वहां पे मैंडेटरी है। इसके अलावा ठीक है, जहां पे नहीं भी है वहां पे लोग वॉलंटरली करवाते रहते हैं, तो दोनों तरह की एंटिटीज कवर होते हैं, ऐसा बोल रहे, कुछ खास बात नहीं।
अब aspects to be covered in audit, देखिए कुछ चीजें घूम फिर कर वैसी ही आती है निकल कर। अब यहाँ पे एस्पेक्ट्स मतलब हम आ, कैसे चेकिंग करते ये समझा रहे। अभी स्कोप में क्या था, क्या चेक कर रहे हैं, मिलते जुलते, लेकिन अब इसको लेकर चलना पड़ेगा, शब्दों का हेर फेर है। वहां पे क्या चेक करते, यहाँ पे हम लोग कैसे चीजों को चेक करते। हम लोग पहले टेस्ट ऑफ कंट्रोल करते, कंपनी की इंटरनल कंट्रोल सिस्टम, परचेस कैसा, प्रोडक्शन कैसा, सेल कैसा, उसके अकाउंटिंग सिस्टम कैसे, वाउचर कैसे बनता, primary book, secondary book, trial balance, consolidation, उसके वीकनेसेस क्या है, इस पे हमारा फोकस होता है, कितने वीकनेस है, कहाँ वीकनेस है, मैनेजमेंट को बताते हैं। टेस्ट ऑफ कंट्रोल हम क्या यहाँ पे एस्पेक्ट्स टू बी कवर्ड, हम कैसे चीजों को चेक करते हैं उस पर बता रहे हैं। पहले टेस्ट ऑफ कंट्रोल, फिर सब्सटैंशिएट करते हम लोग, आ, फिर हम ट्रांजैक्शन बैलेंस डिस्क्लोजर को चेक करते हैं कि भाई ये ट्रांजैक्शन वैलिड है ना, भाई अलाउड था ना, ये वैलिड है ना as per law, as per law, MOA, AOA, contract के हिसाब से बराबर है ना, ये ऑथेंटिक है ना, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट रियल है ना, लॉ के हिसाब से बराबर है ना, रियल ट्रांजैक्शन है ना, कैपिटल वर्सेस रेवेन्यू डिस्टिंक्शन बराबर है, ट्रांजैक्शन में सभी ट्रांजैक्शन चेक हुए हैं ना, ठीक है। ये आखिरी पॉइंट भी उसी का है। फिर हम बात करते हैं बैलेंसेस में, पहले तो अकाउंट्स के अरिथमेटिकल एक्यूरेसी है ना, और उसकी assertions, existence, completeness, valuation, rights and obligation check करते हैं। यहाँ पे हम कैसे चीजों को चेक करते हैं उसमें, तो पहले टेस्ट ऑफ कंट्रोल, फिर सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स हम लोग परफॉर्म करते हैं। अगर हम बात करें, ठीक है, अगर हम बात करें फाइनेंशियल, फिर हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे चेक कर रहे हैं, तो पहले test of control, substantive procedure, फिर हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट से जो कोई लॉ था तो वो लॉ पूरा फॉलो हो रहा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लगने वाला लॉ कितने समय में बनना चाहिए, किसने बनाना चाहिए, किसने साइन करना चाहिए, ट्रू एंड फेयर व्यू मिल रहा है ना, अगर कोई फॉर्मेट है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट भी फॉलो हो रहा है ना, और रिपोर्टिंग जो करनी है उसका भी फॉर्मेट फॉलो हो रहा है ना। ऑडिटर के अंदर किस तरह की क्वालिटीज होनी चाहिए, पहले तो उसके अंदर कुछ टेक्निकल, उसके अंदर नॉलेज होना चाहिए किस चीज का। सबसे बड़ा होता है लॉ, लॉ का नॉलेज, फिर बिजनेस कैसे होता है उसका नॉलेज, उससे छोटी होती है अकाउंटिंग का नॉलेज, अलग अलग सिस्टम्स और अलग अलग ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स की अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होती है, उससे छोटा ऑडिटिंग का नॉलेज होना चाहिए, लेटेस्ट डेवलपमेंट्स होने चाहिए। तो नॉलेज लाइन इसमें भी एक सीक्वेंस है। फिर अगर मैं क्वालिटीज में पर्सनल क्वालिटीज होनी चाहिए, एथिकल होना चाहिए बंदा, ऑनेस्ट, ऑब्जेक्टिविटी, कॉम्पिटेंस, बिहेवियर, ये भी हम पढ़ कर आए ओसीबीआई वाले पॉइंट्स है। अप्रोच कैसा होना चाहिए, प्रैक्टिकल, भाई ऐसी चीजें सोच और कर जो पॉसिबल है, और दिमाग लगा, एनालाइज, चीजों को जोड़ने की कोशिश कर, पेशेंस दिखा, फर्म रहे अपने डिसीजंस पे, मैनेजमेंट को बोल चाहिए मतलब चाहिए, और कॉमन सेंस से चल। अप्रोच प्रैक्टिकल हो, एनालिटिकल हो, फर्म, पेशेंस वाला हो, कॉमन सेंस वाला हो। इंडिपेंडेंस ऑफ ऑडिटर, इंडिपेंडेंस हम जानते हैं, फाइनेंशियली, फाइनेंशियली, लीगली, पर्सनली सामने वाले पे डिपेंडेंट नहीं रहना, उसको इंडिपेंडेंट बोलते हैं। इंडिपेंडेंस ऑफ माइंड होना चाहिए, नॉट बीइंग डिपेंडेंट।
ठीक है, not being dependent financially, personally, personally, business wise dependent ना हो सामने वाले पे। अगर ऐसा हो, अगर हम इंडिपेंडेंट रहेंगे तो हमारी ability to remain integrity, I O P, objectivity, professional scepticism बढ़ जाएगा। अपीयरेंस में भी इस तरह का व्यवहार हो कि थर्ड पार्टी समझे कि बंदा इंडिपेंडेंट है, ठीक है। कुछ भी ऐसी चीज ना करो जिससे थर्ड पार्टी को लगे कि ये तो क्लाइंट के साथ मिला हुआ है, ये क्या सच्ची रिपोर्ट देगा। ये बहुत जरूरी है, इंपॉर्टेंट है हमारे पूरे अकाउंटेंसी प्रोफेशन के लिए, एक प्रॉपर ओपिनियन बनाने के लिए कि हमारा माइंड इंडिपेंडेंट हो। इसीलिए हमको थ्रेट्स, हमको देखना पड़ता है ऐसी सिचुएशन हमारे इंडिपेंडेंस पे कब आंच आ सकती है। ऐसी सिचुएशन जब हम हमारे फंडामेंटल प्रिंसिपल्स फॉलो नहीं कर पाएंगे, इंडिपेंडेंस फॉलो नहीं कर पाएंगे, उसको बोलते हैं थ्रेट्स। फिर सेफगार्ड, उसको आपको कुछ करना पड़ेगा ताकि उस सिचुएशन से हम डील करें। हम रीचेकिंग करवा सकते हैं, ज़्यादा सुपरविजन करवा सकते हैं, ज़्यादा लोगों को लगा सकते हैं ताकि वो थ्रेट्स में गलती होने के चांसेस कम हो जाए। या तो पूरी थ्रेट को जीरो करना पड़ेगा, बेटा शेयर्स बेच दे, बेटा धंधा बंद कर दे, या फिर रीचेकिंग कर करके ज़्यादा लोगों को लगा लाकर एक्सेप्टेबल लेवल तक। तो इंडिपेंडेंस और इन सब के थ्रेट्स होते हैं, थ्रेट्स को समझना पड़ता है। हमको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि थ्रेट्स, ठीक है, या तो खत्म हो जाए या तो उसका लेवल एक्सेप्टेबली लो हो जाए, उसको सेफगार्ड्स बोलते हैं। थ्रेट्स I am fair करके शॉर्टकट है। Let's see one by one. Self interest threat, जब सिचुएशन ऐसी है कि ऑडिटर का बेनिफिट जुड़ा हुआ है क्लाइंट से, क्लाइंट की एक्टिविटी से, उसको हम बोलते हैं सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट उसके लिए होती है फीस। बहुत ज्यादा डिपेंडेंस है, 90% फीस एक क्लाइंट से आ रही है, फीस कॉन्टिंजेंट है, उस चक्कर में ऑडिटर गलत रिपोर्ट दे देगा। उसके लिए उसके बाद फीस से कम इंपॉर्टेंट उसका अगर कोई फैमिली का दूसरों का, खुद का या फैमिली का बिजनेस रिलेशनशिप है, वापस खुद का बेनिफिट जुड़ा हुआ है, उस चक्कर में गलत रिपोर्ट दे देगा। इन्वेस्टमेंट, डायरेक्ट शेयर्स में पैसा लगाया, शेयर्स डिबेंचर्स में, उसका वैल्यू कम ना हो जाए, उस चक्कर में गलत रिपोर्ट दे देगा, ठीक है। इनडायरेक्टली पैसे लगाए हुए हैं ऐसे म्यूचुअल फंड में जिसने बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया है, उससे छोटा उसका लोन, लोन, ठीक है, लोन दिया है लिया है, दोनों भी वापस दबाव क्रिएट करेगा कि सच्ची रिपोर्ट ना दे, झूठी रिपोर्ट दे, गलत रिपोर्ट दे। एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड, भाई फ्यूचर में मुझे जॉब दे सकता है, खुद की फीस को बचाने के लिए, उससे छोटे बिजनेस को बचाने के लिए, उससे छोटे इन्वेस्टमेंट को बचाने के लिए, लोन को बचाने के लिए, एम्प्लॉयमेंट को बचाने के लिए सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट में गलत, ये सब सिचुएशन दबाव डालती है गलत चीज करने। फैमिलियरिटी, जब बहुत क्लोज रिलेशनशिप हो रहा है क्लाइंट, क्लाइंट उनके लोगों के साथ में, कि हमारी सिंपैथी और हम सिंपैथी के चक्कर में गलत रिपोर्ट दे रहे हैं, उसको बोलते हैं फैमिलियरिटी थ्रेट।
ठीक है, हमारे टीम मेंबर का क्लोज या इमीडिएट फैमिली रिलेशनशिप है, कंपनी के डायरेक्टर वो हमारा रिलेटिव है, फैमिलियरिटी थ्रेट। वहाँ का डायरेक्टर हमारा रिलेटिव है, वहाँ का ऑफिसर हमारा रिलेटिव है, या फिर ऐसा एम्प्लॉय जिसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट है, जो बहुत क्लोजली रिलेटेड है, जो बहुत क्लोजली रिलेटेड है फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने में, ठीक है, तो फैमिलियरिटी थ्रेट हो जाएगी, यार मेरा रिलेशन है उसके साथ में। हमारा पार्टनर वहाँ पे डायरेक्टर बन गया, ऑफिसर बन गया, एम्प्लॉय बन गया जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहा है, फिर यार मेरे बॉस के अगेंस्ट कैसे जाऊँ, मेरे रिश्तेदार के अगेंस्ट कैसे जाऊँ, मेरे बॉस के अगेंस्ट कैसे जाऊँ। लॉन्ग एसोसिएशन है, बड़े बड़े गिफ्ट्स ले लिए, अब उसकी बुराई कैसे करूँ, अब उसको बड़ा बुरा बुरा कैसे बोलूं, उसके अगेंस्ट कैसे जाऊँ। इन सबसे फैमिलियरिटी थ्रेट क्रिएट होती है। एडवोकेसी थ्रेट, एक तरफ आपने ऐसा असाइनमेंट लिया जहाँ पे आप उसके गुणगान कर रहे हो, प्रमोट कर रहे हो, उसका आईपीओ ला रहे हो, वैल्यूएशन ला रहे हो, ठीक है, उसके लिए केस लड़ रहे हो, दूसरी तरफ ऑडिट कर रहे हो, ठीक है, दोनों असाइनमेंट बैलेंस कैसे करोगे? हो सकता है कि उसके प्रमोशन के चक्कर में, उसको डिफेंड करने के चक्कर में तुम ऑडिट रिपोर्ट गलत दे दो। एक तरफ आप लिस्टिंग कर रहे हो, दूसरी तरफ आप ऑडिट कर रहे हो। एडवोकेसी थ्रेट, एक तरफ आप केस लड़ रहे हो, दूसरी तरफ आप ऑडिट कर रहे हो। एडवोकेसी थ्रेट, जब डराया जाता है, धमकाया जाता है, डिस्करेज किया जाता है, थ्रेटन किया जाता है, उसको इंटिमिडेशन थ्रेट बोलते हैं। तेरे को निकाल देंगे, तेरा काम कम कर देंगे, तेरे ऊपर लिटिगेशन ठोक देंगे। सेल्फ रिव्यू थ्रेट, जब सिचुएशन ऐसी आती है कि जो खुद ने पास्ट में काम किया था, जजमेंट्स बनाए थे, या फिर खुद ने कोई नॉन ऑडिट काम किए थे, अब, अब खुद चेक वो करने की बारी आ रही है, जब खुद का काम आप वापस चेक करने की बारी आ रही है, तो उससे सेल्फ रिव्यू, खुद को बचाने के चक्कर में आप गलत रिपोर्ट दे दोगे, ठीक है, ऐसा हो सकता है। या फिर और आ, कि भाई जो बंदा डायरेक्टर था, ऑफिसर था, वो बंदा अब ऑडिट टीम मेंबर बन गया है, अब ऑडिट टीम मेंबर बनकर खुद का काम खुद चेक कर रहा है, सेल्फ रिव्यू थ्रेट्स। जब ऐसा है, जिस चीज को चेक कर रहा है उसको इसने बनाया था, internal control system, books of accounts, उसने ही सब कुछ बनाया, वो खुद ही चेक कर रहा है, सेल्फ रिव्यू थ्रेट। वहाँ के डायरेक्टर, वहाँ के एम्प्लॉइज हमारे फर्म में आकर ऑडिटर बन गए, सेल्फ रिव्यू थ्रेट। बड़े बड़े नॉन ऑडिट एंगेजमेंट मतलब क्या, मैंने ही बनाया था सिस्टम, मैंने किया था ऑडिट, मैंने दी थी एडवाइजरी, मैंने मैनेजमेंट सर्विसेज दी थी, अब मैं खुद ऑडिट करने लगा हूं। खुद का काम अगर खुद चेक करने जाओगे तो ये आपका बन जाएगा सेल्फ रिव्यू थ्रेट। अब ये वहाँ पे ज्ञान की बातें, सेफगार्ड्स बहुत डिटेल नहीं। सेफगार्ड जनरली कैसे होते हैं, अगर आपको थ्रेट वाली सिचुएशन लगी, आप लोगों से शेयर्स बिकवा दीजिए, आप टीम को बदल दीजिए, आप ज़्यादा लोगों को लगाइए, आप ज़्यादा सुपरविजन करिए, आप किसी और से रीचेक करवाइए चीज़ों को। देखिए, लोगों को पब्लिक में लोगों को ऑडिट में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, इसलिए क्वालिटी होनी चाहिए, क्वालिटी होनी, उसके लिए इंडिपेंडेंस चाहिए, इंडिपेंडेंस से इंटीग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी, प्रोफेशनल सेफ्टी बची रहेगी। इंडिपेंडेंस के लिए बहुत ज़रूरी है और होना भी चाहिए और दिखना भी चाहिए।
ठीक है, इसके लिए हमको थ्रेट्स को काबू में करना पड़ेगा, उसकी रिस्क, अ, अ, थ्रेट्स की रिस्क जो एक्सेप्टेबल लेवल पे या तो एलिमिनेट करनी पड़ेगी तो कम रखनी पड़ेगी। ठीक है, इसके लिए हमको सेफगार्ड्स काम आते हैं। सेफगार्ड्स मतलब ऐसे स्टेप्स उठाना, ऐसे एक्शंस को लेना जिससे हमारी अनएथिकल होने के चांसेस कम हो जाए, थ्रेट्स कम हो जाए, जो मैंने आपको बोलकर बताया। ठीक है, ऑडिट वर्सेस इन्वेस्टिगेशन। ऑडिट में जनरल एक ही ऑब्जेक्टिव होता है कि जाकर चेक करके बताइए whether financial statements give true and fair view. लेकिन इन्वेस्टिगेशन में स्पेशल पर्पस होता है, objectives can keep changing from assignment to assignment. या तो आपके ऊपर रहेगा टू वैलिडेट अ फैक्ट, सही में जमीन की वैल्यू इतनी है क्या, सही में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इतना है क्या, चीजों को चेक करना या फिर इवेल्युएट, हमने लोन देना चाहिए क्या, हमने पार्टनरशिप में जाना चाहिए क्या, एंड सो ऑन। ऑडिट में ऑब्जेक्टिव फिक्स है, यहाँ पे बदलते जा सकता है। ऑडिट में हम कोई प्री कंसीव्ड नोशन से नहीं आते, यहाँ पर हो सकता है हम नोशन से आए कि भाई फ्रॉड हुआ है नहीं हुआ है। ऑडिट रेगुलरली होता है, हर साल होता है जनरली, ये पीरियोडिकली होता है, मैनेजमेंट बोले तो ही होता है, और इट इज मैंडेटरी और ये वॉलंटरी। देखिए इसके बहुत डिफरेंस बनते हैं, लेकिन हमने उतनी डिफरेंस लिए जितने मॉड्यूल के अंदर कवर्ड है।